जीवन की हर समस्या टैरिफ ट्रैफिक की लाल बत्ती की तरह होती है। यदि हम थोड़ी देर प्रतीक्षा कर लें तो वह हरी हो जाती है। धैर्य रखें, प्रयास करें, समय बदलता ही है। ये बात उन साथियों के लिए मैं बोल रहा हूँ जो कहते हैं कि हम सीटेट में फेल हो जाते हैं या हम फेल हो गए, तो ऐसा नहीं है कि फेल हो गए तो जीवन भर के लिए आप उसके लिए कर्जदार हो गए। आप थोड़ा धैर्य रखें, प्रयास करें, समय बदलेगा, आप बदलेंगे और जो आपकी पहचान है वो ज़रूर बदलेगी। स्वागत है आप सभी का आज के सेशन में। मॉर्निंग का सेशन सभी के लिए पता है लाभदायक और लाभकारी होता है। सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार है। और आज हम बात करने वाले हैं आपके समक्ष अपने नेक्स्ट पेपर की, यानी 8 जनवरी 2022 का ये पेपर मैं आपके साथ डिस्कस कर रहा हूं। मेरा नाम है डॉक्टर ललित और मैं आपको पढ़ाता हूं ईवीएस और मैथमेटिक्स। तो यहाँ पर सभी का स्वागत है सीटेट के, और जल्दी से सेशन को भाई शेयर कर दो दोस्तों के साथ, और शेयर करके जल्दी से दौड़ के वापस आ जाओ, जिससे कि सभी लोगों को बुला लाओ, आवाज लगा दो, कहाँ हो, आ जाओ, उठ जाओ, उठ जाओ, उठ जाओ, और स्लोथ से दोस्ती तोड़ करके सीधी कक्षा में आ जाओ। तो चलो भाई करते हैं शुरुआत, बात करते हैं बिना किसी देरी के पहले प्रश्न की। और जैसा आप जानते हैं कि हम आपको लगातार नए नए प्रश्न और नई नई स्पेसिफिकेशंस देते रहते हैं, तो चलिए करते हैं शुरुआत। और पहला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है कुछ इस तरह से। पृथ्वी ग्लोब जैसी दिखती है, जैसे आप जानते हैं ग्लोब जैसी गोल है। नीचे दिए गए किस देश के व्यक्ति पृथ्वी पर हमारे सापेक्ष उल्टे खड़े हैं? The earth is round like a globe. Which of the following countries peoples are standing upside down with respect to us on the earth? अब यहां पर सवाल बड़ा आसान है, इसके दूसरी बार सवाल पूछा गया है। पहली बात तो मैं आपको बता दूं कुछ पृथ्वी के बारे में। तो जो पृथ्वी है ना, वो हमेशा ऐसी नहीं कि गोल है और उस पृथ्वी में हम क्या सोचते हैं भाई यहाँ पर हम भारत वाले हैं, हम इसमें छेद करेंगे और उसके अंदर अंदर जाएंगे तो दूसरी तरफ हमारा पानी आ जाएगा, फिर देश आ जाएंगे, हम ऐसा सोचते हैं। लेकिन जो पृथ्वी की कल्पना की गई है वो कि सपाट सतह पर की गई, जहां पर भी जाएंगे, जहां के भी लोग दिखते हैं वो हमेशा पृथ्वी के ऊपर दिखते हैं, कोई नीचे नहीं होता है, है ना। तो जैसे ये भारत है, ये अर्जेंटीना है, तो इसमें होता क्या समझा देता हूं आपको। जैसे आप देखो यहाँ इंडिया के लोग और ये भारत के लोग हैं और ये अर्जेंटीना के लोग हैं। पृथ्वी दो गोलार्ध, यानी आप जानते हैं पृथ्वी दो गोलार्ध, उत्तरी गोलार्ध और दक्षिणी गोलार्ध में विभाजित की जा सकती है। वे केवल पृथ्वी पर विशिष्ट स्थानों के नाम हैं, ताकि हमारे लिए आसानी रहे, हम दिशा निर्देशों को दिशा निर्देशों को आसानी से दे सकें और अपना रास्ता हम आसानी से खोज सकें। ये गोलार्ध सापेक्ष हैं, स्पष्ट रूप से परिभाषित नहीं है। भूमध्य रेखा का उपयोग पृथ्वी को दो गोलार्ध में विभाजित करने के लिए किया जाता है। आप जानते हैं भूमध्य रेखा भारत के मिड से जाती है और विषुवतीय रेखा से हम अपने अक्षांश और देशांश के बारे में बात करते हैं। यदि पृथ्वी उल्टी होती तब भी कोई व्यक्ति वास्तव में इस पर ध्यान नहीं देगा, क्योंकि किसी को तब भी लगेगा कि जमीन नीचे है और आकाश ऊपर है।
ऐसा क्यों होता है कि पृथ्वी सूर्य की चारों तरफ चक्कर लगाती है, गुरुत्वाकर्षण बल पृथ्वी को हमेशा रोके रखता है। यदि कोई भारत में पृथ्वी पर खड़ा है और कोई अर्जेंटीना में खड़ा है तो पृथ्वी के अंतरिक्ष भाग से एक ही रेखा पर है, इसलिए वो एक दूसरे के अपोजिट खड़े हैं। इसलिए राइट ऑप्शन क्या होगा? राइट ऑप्शन हो जाएगा अर्जेंटीना। बहुत बढ़िया जवाब आपकी तरफ से। एक और सवाल, उजायरा और शाहमीर ग्लोब पर विभिन्न देश देख रहे हैं। ग्लोब के दो प्रश्न आए हैं, ग्लोब पर दो विभिन्न देश देख रहे हैं। जायरा देखो विभिन्न देशों के बीच रेखाएं बनी हुई हैं, क्या पृथ्वी पर भी ऐसी रेखाएं हैं? मतलब देखा होगा ना, हमने पृथ्वी ऐसे बनाते हैं तो पृथ्वी पर इस तरह की रेखाएं बनी हुई हैं और इस रेखा को जो अक्षांश और देशांश आप कहते हैं। तो उसने ये सवाल पूछा, आंख खुलेगी, आंख में भरेगी, आंख भरेंगी भी खुलेगी भी, डोंट वरी। शाहमीर कहता है होनी चाहिए, इस किताब में भारत के मानचित्र में भी हैं, देखो विभिन्न राज्यों के बीच भी रेखाएं हैं। उपरोक्त पाठ कक्षा पांच के छात्र को अक्षांश और देशांतर की अवधारणाओं से परिचित कराने का प्रयोग किया गया है। इनमें से कौन सा प्रश्न उजियारा और शाहमीर को इन रेखाओं को बेहतर ढंग से समझने में मदद करेगा? विद्यालय में लिखे के लिए लाइनदार कापियों का प्रयोग क्यों किया जाता है? पहला ऑप्शन। दूसरा, आपके अनुसार सड़कों पर सफेद रेखाएं क्यों बनाई जाती हैं? तीसरा, फोटो लेते समय आपके कैमरे में स्क्रीन पर ग्रिड रेखाएं क्यों आ जाती हैं? चौथा है। और तीसरा, आप ज्यामिति में बिंदुओं को आलेखित करने के लिए ग्राफ बुक का प्रयोग क्यों करते हैं? तो सवाल आपके समक्ष है और यहां पर मुझे उम्मीद है जबरदस्त जवाब मुझे मिलेगा और गलती नहीं करेंगे। और सब लोग जानते हैं, क्योंकि हम जब भी देशांतर और अक्षांश की बात करते हैं तो हम पृथ्वी का निर्धारण करते हैं। जैसे हम आपके सामने दिखा रहा हूं एक, यहां पर क्या होता है, ये भूमध्य रेखा जो भारत के बिल्कुल पृथ्वी के मित से जाती है, जो इसमें दो भागों में तोड़ती है, उत्तरी गोलार्ध और दक्षिणी गोलार्ध। इसको हम पूर्वी और पश्चिमी मान लेते हैं। और यहां पर आप देख रहे होंगे तो ये पूरी रेखा की जो लंबाई है वो है ग्यारह एक हजार एक सौ ग्यारह पॉइंट थ्री दो किलोमीटर की अगर हम बात करते हैं तो ये ग्रीनविच टाइम से है। तो ग्रीनविच से पश्चिम के स्थानों के लिए हर देशांतर के लिए चार मिनट घटा देते हैं, क्योंकि पृथ्वी जो होती है ना वो घूमती कितने में, आप देखो 360 डिग्री है और लगभग 24 घंटे में पृथ्वी घूमती है, तो लगभग छह, जीरो से देखे तो एक और चौबीस पंजे एक सौ बीस, तो लगभग पंद्रह डिग्री पृथ्वी एक घंटे में घूमती है, क्योंकि 360 डिग्री का कोण होता है और वो 24 घंटे में लगाती है। तो पृथ्वी कितना करती है, 15 डिग्री घूमती है ना। ये हो सकता है ना कि पृथ्वी एक मिनट में, एक घंटे में 15 डिग्री कोण बनाती है, तो एक मिनट में कितना बनाएगी, आपने 60 में 15 का भाग कर दिया, तो इसलिए वो चार लिखा हुआ है। तो हर पृथ्वी जो घूमती है वो चार मिनट में जो है, जो एक मिनट में चार डिग्री घूम जाती है। इसी वजह से हम इसको चार चार मिनट की दूरी भी मान लेते हैं, ठीक है ना। हालांकि एक ज्योग्राफी का टॉपिक है, किस दिन डिटेल में बनाऊंगा, अभी तो इतना ही समझ ले कि ये इसका क्या है, ज्यामिति निरूपण है। तो आप कह सकते हैं कि आप ज्यामिति बिंदुओं को आलेखित करने के लिए ग्राफ बुक का प्रयोग क्यों करते हैं, ये सबसे बेस्ट क्वेश्चन होगा उस बात को समझाने के लिए, ठीक है ना। Good morning, good morning Shri Ram आ गए हैं क्या? गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप श्री राम भाई? चलो क्वेश्चन है, आर्यनाथ एक सपेरा है, जब वह अपना वाद्य यंत्र बीन बजाता है तो सांप उसकी ध्वनि पर अपना सिर इधर उधर घुमाता है। सांप के वाद्य यंत्र बीन पर अनुक्रिया करने का कारण क्या है? ओ मेरे नागराजा, मैं तुझको बुलाऊं तो आ जा। और नागराज आ गए हैं और नागराज डांस कर रहे हैं, तो सांप को अपनी बाहरी कानों द्वारा बीन द्वारा उत्पन्न ध्वनि को सीधे ही सुन सकता है। भाई सांप को तो बाहरी कान होते ही नहीं है, तो इस ऑप्शन को तो पहले काट दें, क्योंकि सांप को तो बाहरी कान नहीं होते ना। बीन द्वारा उत्पन्न कंपनों को जमीन के संचरण से होकर, ये हो बिल्कुल सही जवाब हो सकता है, क्योंकि जो सांप है वो अपनी क्या सुनता है, कंपन को सुनता है। वो कंपन को सुनता है, जैसे बीन बजते हैं तो उसके कंपन जो है वो जमीन के रात से, उसकी स्किन से होते हुए उसके पास पहुंच जाते हैं। तो बी को उड़ा दें तो ये कंपन है। बीन की मधुर गंध, यानी बीन में मधुर गंध निकलती है, उसको सूंघ कर थोड़ी डांस करेगा। सांप की आंखों द्वारा बीन की गति का ये एक होता है, अनुसरण न करना ये गलत है, क्योंकि अनुसरण करता है वो सांप आवाज सुनता है, अनुसरण उसकी बीन का करता है। मैंने इसका शॉर्ट भी बना के आपको बताया था। और एक बार देख लेते हैं, ये है हमारे आर्यनाथ। आर्यनाथ भैया बजा रहे हैं बीन और दो दो खड़े हैं सामने, और ये जो डांस कर रहे हैं ना ऐसे ऐसे, तो वो सिर्फ क्या कर रहे हैं, जमीन की कंपन से और बीन की डंडी, बीन को देखकर इधर उधर हिल रहे हैं, ठीक है ना जी। हाँ बुक में है, एनसीईआरटी बुक में है। तो भैया इसको समझते चलो और सपेरे की बात समझते चलो। एक और सवाल, a teacher wants to use technology to the her students about various world heritage sites and better understanding their architecture, historical backgrounds, etc. Which of the following technique would be best suited for this purpose? यानी एक शिक्षिका अपने छात्र को विभिन्न विश्व धरोहर स्थलों के बारे में सिखाना और उनकी वास्तुकला, ऐतिहासिक पृष्ठभूमि आदि को बेहतर ढंग से समझाने के लिए प्रौद्योगिकी का उपयोग कर रही है। प्रौद्योगिकी का मतलब क्या होता है? आईटी, यानी जो इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी है उसका वो यूज कर रही है। निम्नलिखित में से कौन सी तकनीक इस उद्देश्य के लिए सबसे उपयोगी होगी? आभासी वास्तविकता, ग्राफिक डिजाइन सॉफ्टवेयर, सिमुलेशन या सॉफ्टवेयर या एनिमेटेड वीडियोस। अब आपको देखना है जवाब क्या मिलेगा, और यहां पर बी ऑप्शन मुझे आप देने की कोशिश करेंगे, ऐसा मेरा विश्वास है। लाइक बढ़ाते रहो, लाइक पर क्या कोई दुश्मनी है लाइक से? क्या लाइक से मुझसे दुश्मनी करो, लाइक से मत करो, है ना, लाइक देते रहो। तो क्या हुआ, अब देखो यहां पर अगर मैं उसको कुछ दिखाना, ऐतिहासिक भ्रमण, वास्तुकला, पृष्ठभूमि को बेहतर ढंग से समझाने के लिए आईटी का यूज करूंगा तो ग्राफिक डिजाइन सॉफ्टवेयर नहीं होगा, आपका जवाब गलत है, ये ग्राफिक डिजाइन सॉफ्टवेयर नहीं होगा। और आपने शायद देखा होगा किस, अच्छा कितने लोगों ने वर्चुअल रियलिटी के बारे में सुना है? क्या आप में से किसी मेरे साथी ने वर्चुअल रियलिटी के रियलिटी के बारे में सुना है? आजकल देखो लोग गेम खेलते हैं, जो लोग गेम खेलते हैं वो इस टेक्निक का यूज करते हैं, वर्चुअल रियलिटी। उसमें क्या होता है, वो आंखों पर चश्मा एक लगा लेते हैं बहुत बड़ा सा, है ना, वो आंखों पर एक क्या लगा लेते हैं, बहुत बड़ी किट लगा लेते हैं ऐसे, और उस किट के माध्यम से वो शोर मचाते हैं, कूदते फिरते हैं, इधर उधर घूमते फिरते हैं और शोर मचाते हैं, है ना। और उसी को वो महसूस करते हैं कि वो उस एनवायरनमेंट में है जिस एनवायरनमेंट में वो काम कर रहे हैं। वो एक्चुअली महसूस करते हैं कि मैं इसी एनवायरनमेंट में हूं, जैसे आपको बताया और आपको लगेगा कि अरे मेरा भैया तो आकाश में उड़ रहा है, तो वो आपको पूरा फील कराएगा। उसको बोलते हैं वर्चुअल रियलिटी। वर्चुअल मीन जो अवेलेबल नहीं है, रियलिटी मीन सत्यता। तो ऐसी सत्यता जो एक्चुअल में है नहीं, लेकिन आपको वो दिखाई जाती है, उसको वर्चुअल रियलिटी बोलते हैं। तो राइट ऑप्शन क्या होना चाहिए? वर्चुअल रियलिटी इसका सही जवाब होगा। Is that clear? किसी ने वर्चुअल मैं दिखा देता हूं, बहुत सारे आपने गेम में देखे होंगे, मैं दिखा देता हूं, अगर ऐसी बात है देखिएगा। वो कहां गया? देखिए, ये है आपका वीआर, वर्चुअल रियलिटी। आपने इस डिवाइस को बहुत सारे एड्स में देखा होगा, एड्स में नहीं देखा होगा तो आपने कहीं ना कहीं इसको जरूर देखा होगा। तो ये वर्चुअल रियलिटी, इसका मतलब क्या होता है? हाँ, यूट्यूब में भी जब अधिकतर गेम खेलते हैं बच्चे या इसको आंखों पे लगा लेते हैं, वो उन्हें कुछ इधर उधर नहीं दिखता, वो फील करते हैं कि वो उसी एनवायरनमेंट में है। इसी को बोल रहे हैं वर्चुअल रियलिटी, ठीक है ना, वीआर शॉर्ट में बोलते हैं। इसी को हिंदी में आभासी बोला जाता है, जो आपने पढ़ा। Is that clear now? बात समझ में आ गई? तो राइट ऑप्शन क्या होना चाहिए? राइट ऑप्शन होना चाहिए आभासी वास्तविकता, वर्चुअल रियलिटी, इसको वीआर बोलते हैं शॉर्ट में, ठीक है ना। तो वो क्योंकि उनको दिखाएगी ऐतिहासिक भ्रमण का, तो वीआर देखेगा और वो फील करेगा वो उसी जगह पर है। सबसे अच्छा आंसर होगा। पाक शास्त्र पर एक पाठ के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा प्रमाणिक कार्य होगा? पाक शास्त्र तो आप जानते हैं ना, कुकरी, कुकिंग बोलते हैं ना, पाक शास्त्र जहां आप खाना बनाना सीखते हैं। तो पाक शास्त्र पर प्रश्न चल रहा है और आपको बताना है कि पाक शास्त्र पर एक पाठ के संबंध में कौन सा प्रमाणिक कार्य होगा। कक्षा में छात्रों को वास्तविक सामग्री से सैंडविच बना के दिखाना, और सुबह सुबह अगर आपको सैंडविच मिल जाए तो कितना अच्छा हो जाए, आपका तो आनंद आ जाए, है ना। तो आप उनको सैंडविच बना के दिखाएंगे। अपने विद्यालय में आग रहित खाना बनाने के मेले का आयोजन करना, जहां छात्र व्यंजन बनाते हैं और बेचते हैं। अब देखो प्रमाणिक की बात हो रही है, अगर आप यहां पर छात्रों को सैंडविच बनाना दिखाएंगे तो वो उनके प्रमाणिक कार्य नहीं होंगे, क्योंकि आप दिखा रहे हैं। लेकिन बच्चे खुद बिना आग वाला खाना बनाएंगे, आग की जिसमें आवश्यकता ना हो, और वो उसे बेचेंगे, तो ये एक प्रमाणिक कार्य होगा, ये एक प्रमाणिक एक्टिविटी होगी, ऑथेंटिक एक्टिविटी होगी जो स्कूल में कराई जाए। Is that clear? तो बात समझ में आई? तो यहां पर बच्चे, अच्छा बिना आग वाला खाना कौन सा हो सकता है, कोई मुझे बताएगा? आप में से बिना आग वाला खाना कौन सा होगा जहां पर आग की जरूरत ना पड़े? तो ऐसे बहुत सारे खाने हैं, क्या आएगा? ऐसे बहुत सारे खाने हैं। कैसे? जैसे, जैसे आप देखते होंगे, आप आ, चना है, मुरमुरे हैं, या आप पाव क्या बोलते हैं ना, भेलपूरी है, इस तरह के खाने। सैंडविच भी उसी में आता है जहां पकाने की जरूरत नहीं पड़ती। ओके, वेरी गुड। तो बढ़े आगे एक सवाल की तरफ। तो राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? Option number two.
किसी पुस्तक में गोलकोंडा के किले का मानचित्र दिया है, इस मानचित्र की तली में पैमाना दिया गया है जिस पर लिखा है एक सेंटीमीटर बराबर 110 मीटर। सेम क्वेश्चन कल भी आया था, लेकिन उसमें डिजिट्स अलग थी। मानचित्र पर इस इनाहिम बुर्ज और माशा बुर्ज के बीच की मापी गई दूरी 13.3 सेंटीमीटर है। इन दोनों बुर्ज के बीच की वास्तविक दूरी क्या है? और देखेंगे, ये तो बड़ा आसान सवाल है। लाइक करते रहो भाई, लाइक करते रहो, शेयर करते रहो। महाकाल के आशीर्वाद से तो मैं नहीं बोलूंगा क्योंकि मैं ऐसा एक्टिंग नहीं कर सकता <laughs> लेकिन लाइक शेयर करते रहो और दोस्तों के साथ आगे बढ़ाते रहो। जी श्री राम कुछ पूछ रहे हैं, डी क्यों नहीं? श्री राम ने कहा डी क्यों नहीं है। श्री राम भाई डी क्यों नहीं है, डी को बताते हैं। श्री राम ने क्वेश्चन किया सर डी क्यों नहीं होगा। देखिए जब आप एनिमेटेड, अच्छा कक्षा के बच्चों के लिए बगीचा बनाना और वहां उनको टमाटर मिर्ची आदि के पौधों उगाने को कहना। आप पाक शास्त्र की बात कर रहे हैं, ये सब्जी उगाने की बात हो रही है। ध्यान से पढ़ो श्री राम, ये पाक शास्त्र में से खाना बनाने की कला, खाना उगाने की कला नहीं है। पाक शास्त्र में कभी देखा कि आप कोई कहीं खाना उगाने की बात होती है? पाक शास्त्र में पकाने वाली कला, जहां खाना पका के खाया जाता है। अब चाहे उसी किसी भी फॉर्म में खाओ, वो पाक शास्त्र में आता है, सब्जी उगाना नहीं है। ठीक है, बात समझ में आ गई होगी श्री राम जी आपको। तो बात समझ में आ रही है, सवाल का जवाब क्या मिल रहा है मुझे और देख लेते हैं। सवाल बहुत अच्छे सी मिल रहा है आपको, देखो कितना आसान है। जब भाई एक सेंटीमीटर आपको 110 मीटर के बराबर दिया है तो ये है 13.3 सेंटीमीटर, तो मैं 13.3 में मल्टीप्लाई कर दूं 110 की, तो जीरो से हट जाएगा यहाँ पर, तो ग्यारह तिया तैंतीस, ग्यारह तैंतीस या तैंतीस और तीन छत्तीस, ग्यारह कम ग्यारह तीन चौदह। क्योंकि ये मीटर में इसको किलोमीटर में बदल दो, हजार का डिवाइड कर दो, तो 1.4 किलोमीटर इसका आंसर आ जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। और अगर आपने बी ऑप्शन दिया है वो एकदम सही जवाब है। Is that clear? Very good. आगे बढ़ते हैं, एक और सवाल की बात करते हैं। ये शेयर वेयर नहीं हो रहा है लग रहा है मुझे आज, कम कर रहे हो आप लोग शेयर, क्या बात है। कितना सुंदर प्रश्न है। पक्षियों की एक ऐसी स्पीशीज, स्पीशीज मीन्स प्रजाति, जिसका नर पक्षी सुंदर सुंदर घोंसला बनाता है। मादा पक्षी उन सभी घोंसलों को देखती है, उनमें वह उनमें से चुनती है जो सबसे अच्छा लगता, उसी में अपने अंडे देती है। पक्षियों की इस स्पीशीज का नाम क्या है? ये तेरा घर ये मेरा घर, ये घर बड़ा हसीन है, ऐसा ऐसा गाना गाते होंगे और अपने घर में एंट्री कर जाते होंगे। तो कितने अजीबो गरीब दुनिया है, अजीबो गरीब प्रश्न यहाँ पर हैं। तो आपको बता दें यहां पर राइट ऑप्शन मिलेगा बिल्कुल सही, इसको बोलते हैं बीवर पक्षी। बीवर पक्षी अपने सुंदर घोंसले बनाने के लिए बहुत मशहूर है। बता देता हूं मैं आपको, बीवर पक्षी अपने सुंदर घोंसले बनाने के लिए बहुत मशहूर है, बहुत फेमस है और बहुत ही खूबसूरत घोंसले जैसे आप देख रहे होंगे वो बनाता है। और मादा जब अंडे देने का वक्त आता है तो वो बहुत सारे घोंसले उसके लिए बना के देता है कि ले ताजमहल मुमताज के लिए बनवाया था शाहजहां ने, मैं किसी शाहजहां से कम नहीं हूं, तेरे लिए कितने मैंने बना दिए घर, महल बना दिए, जिसमें तुझे अच्छा लगता हो तो उसमें जाकर रह ले, ठीक है ना। तो बिल्कुल सही है। और राइट ऑप्शन बीवर पक्षी, ठीक है ना। तो ये बीवर पक्षी है। इसके बाद शक्करखोरा ऐसा बनाता है, यह पेड़ और झाड़ी की डाली पर लटकता घोंसला बनाता है। इसमें रुई, सूखे कपड़े और चीथड़े होते हैं जिनमें वो उनकी सेज बनाकर सोता है, इसको बोलते हैं शक्करखोरा। इसके बाद आता है बसंत गौरी। बसंत गौरी पेड़ के तने में घोंसला बनाती है, पेड़ के तनों में गहरा छेद बनाकर अंडे देती है। तो वो क्या करती है, छेद कर देती है, उसी में जाकर रहना शुरू कर देती है, उसको बसंत गौरी कहते हैं। हाँ वर्षा सही बात है। अब ये भैया बीवर पक्षी की तरह आप अपनी पत्नियों और अपने पतियों से अपेक्षाएं मत करना। देख ले वो बीवर पक्षी को, वो तो जानवर है, इतने सारे घर बना के दे दिए और तू मुझे आज तक किराए के घर में रख रहा है, एक छोटा सा कमरा ही दिलवा दे मुझे अपना। तो मतलब ऐसा डिमांड ना करें कृपया करके सुबह सुबह, ठीक है ना। तो इसको मेंटेन रखें चीजों को। तो यह है बसंत गौरी पक्षी, पेड़ के तनों में गहरा छेद बनाकर अंडे देती है। इसके साथ हम बात करते हैं, यह है कोयल। कोयल सी तेरी बोली, तू है कितनी भोली। ये भोली नहीं है, कोयल भोली नहीं होती है। कोयल क्या करती है, मैंने बताया ना कि कोयल जो है, हाँ अच्छा बनाया घर, बहुत बढ़िया सुजीत। तो बात समझिएगा, तो ये जो कोयल है इसकी आवाज बहुत मीठी है लेकिन उतनी ही तीखी है। कोयल के घोंसले में अंडे दे देती, अपना घोंसला कभी बनाती नहीं है, हमेशा कोचले के कोयल के घोंसले पर अटक कर देती है, उसका बना लेती है। Is that clear? बात समझ में आ गई? बहुत बढ़िया। चलो भगवान करे इस क्वेश्चन को मैडम ना देखें, हो सकता है वो भी वो भी डिमांड करने लग जाए। मैं आगे बढ़ता हूं, आगे बढ़ते हैं। राइट ऑप्शन मिला, समझ में आया। चलो, ऋतुओं के विषय को प्रस्तुत करने के लिए निम्नलिखित में से कौन आकर्षक या प्रारंभिक उदाहरण के रूप में सबसे अधिक प्रासंगिक है? तो देखेंगे आपका जवाब क्या होगा। छात्रों को सूर्य उदय से सूर्य अस्त और फिर से सूर्य उदय तक लोगों की गतिविधियों से संबंधित परिवर्तन वीडियो देखना, ज्यादा लंबा वीडियो नहीं हो जाएगा। और आप बात कर रहे हैं ऋतुओं के परिवर्तन पर, तो सूर्य उदय से सूर्य अस्त तक एक ही दिन होता है, उस दिन में कोई ऋतु में परिवर्तन तो होगा नहीं कि आप बच्चे को ये काम करने के लिए बोलें। क्या ये सही बात होगी? मेरे हिसाब से तो बिल्कुल गलत बात होगी, है ना। तो इसको काट दूं, ये तो मेरे हिसाब से सही बात नहीं है ना। छात्रों को सैर पर ले जाना, उन्हें यह वर्णन करने के लिए कहना कि आने वाले मौसम में पौधे कैसे बदलेंगे। तो मतलब मौसम आने वाला है, अभी आया नहीं है, और बच्चे को क्या चाहिए? बच्चे को चाहिए अनुभव, प्रत्यक्ष अनुभव। तो भाई मौसम जब आएगा, जब वो बताएगा, तो अभी इसके लिए अच्छा ऑप्शन नहीं है। तापमान, वसा गतिविधियों, पौधों आदि के संदर्भ में ग्रीष्म और शिशिर के बीच अंतर का वर्णन करना नहीं, यहां पर फिर आप उसको थ्योरेटिकल नॉलेज दे रहे हैं, यहां पर आप बच्चे को फिर से थ्योरेटिकल नॉलेज दे रहे हैं कि वो उनमें अंतर करे। तो मैं इसको भी गलत कर दूं? अरे क्या बात कर रहे हो, इसको भी मैं काट देता हूं।
छात्रों को एक टोपी देना, एक बरसाती और एक स्वेटर दिखाना और उनसे पूछना इनमें से कौन सा उपयोग कहां होता है। जैसे बच्चा टोपी देखेगा तो बोलेगा सर्दी आ गई, जैसे गर्मी आ गई क्योंकि गर्मी में टोपी लगाते हैं। बरसाती मतलब उसको एक छतरी दे दी, छाता दे दिया, बोला जी ये तो बरसात में काम आता है। और स्वेटर की बात करते तो बोले सर्दी में पहनते हैं। तो वो तीनों ऋतुओं को एक्सप्लेन कर सकता है। तो राइट ऑप्शन डी होना चाहिए, ना कि बी। आप टूट पड़े हैं डी पर, लेकिन बात है बी की, नहीं सही ऑप्शन है डी। तो राइट ऑप्शन क्या है? मैंने कहा ना जब भी आप ईवीएस को पढ़ाएंगे तो बच्चों को प्रत्यक्ष अनुभव कराने की बात करेंगे, बच्चों को प्रत्यक्ष रूप से दिखाएंगे तो बच्चा बहुत अच्छे से चीजों को समझेगा और जानेगा। बहुत बढ़िया, सही जवाब है। और बढ़ते हैं एक और सवाल की तरफ, देखेंगे एक और नया प्रश्न आपकी स्क्रीन पर क्या है। शिक्षक खाद्य परिरक्षण की अवधारणा सिखाना चाहता है, निम्नलिखित में से कौन सी खाद्य सामग्री इस अवधारणा को समझाने में सबसे ज्यादा उपयुक्त है? यानी आप प्रिजर्वेशन जानते हैं ना, चीजों को प्रिजर्व करके आपको खिलाया जाता है, प्रिजर्वेटिव चीज दिखाते हैं ना आपको, क्या आप जो चीजें प्रिजर्व होती है उनको दिखाया जाता है, उनको खाते हैं। जो आप चिप्स खाते हैं, जो पैकेट में चीजें उसे प्रिजर्व होके की जाती हैं। तो राइट ऑप्शन क्या होगा? ओ my God, right option क्या होगा? कह रहे कच्चा बादाम, कच्चा बादाम तो ऑप्शन में नहीं है इसमें, कहा कच्चा, कच्चा, अच्छा कच्चा आम है, मुझे लगा कच्चा बादाम की बात कर रहे हैं। तो राइट ऑप्शन समझने का प्रयास करेंगे। हालांकि आप प्रिजर्व, अच्छा मुझे बताओ कच्चा आम कौन प्रिजर्व करता है भाई? ए भगवान, आप जो खाने की चीज खाते हो कच्चा आम कहां प्रिजर्व करते हो? ओ my God, क्या हो रहा है सुबह सुबह? आप प्रिजर्व करते हो पापड़ और चिप्स। आप चिप्स प्रिजर्व कर सबसे ज्यादा क्या खाते हो? बच्चे को क्या पसंद? चिप्स। चिप्स एक महीने पहले पैक होता है, उसके बाद वो प्रिजर्व करके तो रखा जाता है, जिसमें हवा गैस भरकर दिया जाता है। तो यहां पर जो लोगों ने डी ऑप्शन दिया वो गलत दिया है, लेकिन जो मेरे साथी ऑप्शन दे रहे हैं पापड़ और चिप्स, वो दोनों सही हैं। तो पापड़ और चिप्स इसके दोनों, दोनों ही उत्तर सही हैं, क्योंकि पापड़ और चिप्स ही इसका सही जवाब है। तो अब बात आयोग की करें तो आयोग ने क्या कहा इस पर? भैया आयोग ने कहा कि भैया ये क्वेश्चन में एम्बिग्यूटी फाइंड हुई है और इसमें जो आंसर दो और तीन देंगे उन दोनों को पूरे नंबर दिए जाएंगे। दही वालों को दही और कच्चा आम वालों को कच्चा बादाम नहीं दिया जाएगा। राइट ऑप्शन क्या है? आ, सब सोया, उठो उठो यार भैया, मैंने कहा ना, अरे स्लोथ भैया को घर छोड़ाओ, स्लोथ भैया को बोलो कि भाई साहब स्लोथ बाद में आएंगे आपके पास। तो स्लोथ की योनि से बाहर निकलो, क्योंकि स्लोथ जो है वो उस ऑलरेडी उस स्पीसीज में आया है, उस प्रजाति में जन्म जहां सोते हैं। आप तो व्यक्ति हैं, इंसान हैं, ठीक है ना। तो एनसीईआरटी दोनों सही माने, इसलिए राइट ऑप्शन दो और तीन हो जाएगा, ठीक है ना। हाँ, करके चक्करों में डाल देता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये लाइक नहीं मिल रहे हैं मुझे, स्लोथ को भगाओ, स्लोथ के भूत को भगाओ, स्लोथ की जो आत्मा आपके अंदर प्रवेश कर चुकी है उसे बाहर निकालो।
निम्नलिखित में से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग ऐप की कौन सी विशेषता सबसे अच्छे तरीके से प्रदर्शित कर सकती है कि बिना बोले संचार कैसे किया जा सकता है? अरे क्या बात है, सब लोग वीडियो चैटिंग करते हैं, सब लोग वीडियो चैटिंग या व्हाट्सएप चैटिंग करते हैं, तो ऐसा कौन सा फीचर है जो बिना बोले आपकी बातों को कह देता है? और राइट ऑप्शन क्या होगा? D option. Oh my God, देख लेते हैं एक बार। दो साथी, दो संगी बैठे हैं और देखो क्या वो कुछ बोल रहे हैं, कुछ नहीं बोल, और आप सारी भाषा को ऑब्जर्व कर सकते हैं कि दोनों क्या कर रहे हैं, है ना? समझ गए ना क्या कर रहे हैं? इसने बोला हेलो हाय, उसने मुस्कुरा के जवाब दिया, उसने बोली अच्छा क्या कर रहा है तू, बदतमीज खबीज। उसने फिर दोबारा से एक हार्ट बना के भेज दिया। तो बात समझ रहे हो ना? तो ये क्या है? ये बिना बोले कम्युनिकेशन है। और ये किसके द्वारा होता है? ये इमोजीज के द्वारा होता है, जीआईएफ के द्वारा होता है, इसको जीएफ बोलते हैं, है ना? हाँ, इज that clear? बात समझ में आ गई? तो इसको बोलते हैं जीआईएफ। तो ये क्या है? ये चैट में जीआईएफ का यूज करना होता है, जहां पर अपने हाव भाव को आप प्रदर्शित कर सकते हैं और सिखा सकते हैं कि भाई इसकी बोलने की जरूरत नहीं पड़ेगी, इसी से काम चल जाएगा। म्यूट बटन से तो आवाज ही बंद हो जाएगी, ऑडियो कॉल करोगे तो हो सकता है झगड़े हो जाए। और वर्चुअल बैकग्राउंड से सिर्फ आपका बैकग्राउंड गायब होता है, बाकी कुछ नहीं। तो राइट ऑप्शन डी है, अगर आपने दिया है ऑप्शन नंबर डी तो एकदम सही सवाल है, जवाब दिया है आपने एकदम सही। आगे बढ़ते हैं, एक और सवाल की बात करते हैं। नीचे दिए गए जानवरों पर विचार कीजिए, सांप, छिपकली, मेंढक और घड़ियाल यानी मगरमच्छ। इनमें एक विशेषता है जो इनमें कॉमन है, इन सभी जानवरों में पाई जाती है। क्या है? इनके शरीर शल्क से ढके होते हैं, their body is covered with this scales. तो ये तो मैं कहूंगा नहीं होगा। क्यों? क्योंकि शल्क से तो सांप ढका होता है, मतलब उसकी जो कैंचुली होती है। मेंढक तो नहीं होता ढका हुआ, ना ही घड़ियाल होता है, है ना। इनका इनका तीन कोष्ठक का हृदय होता है, ये भी गलत है, तीन क्वाड्रेंट में नहीं होता। ये जल और स्थल दोनों पर रह सकते हैं। देखो भाई, ये बात तो सही है कि जल और स्थल दोनों पर रह सकते हैं, लेकिन छिपकली तो पानी में जाते डरती है, वो तो डर जाती है, मैं ना नहाने को मना कर देती है छिपकली, मैं ना नहाऊंगी। तो राइट ऑप्शन क्या है? वो अंडे देते हैं। सारे ही जितने भी आपके सामने ही मैंने जीव के नाम दिए, अंडे देते हैं। जैसे सांप ये अंडे देता है, छिपकली भी अंडे देती है, मेंढक इस तरह के अंडे देता और घड़ियाल भी अंडे से निकलता है। इसलिए चारों तरह के अंडे मैंने आपको बता दिए हैं। ये आप देख पा रहे हो आपकी स्क्रीन पर, ये घड़ियाल है जो अंडा तोड़ के बाहर निकला है। मेंढक के तो अंडे कहीं भी ले जाता है घुमा कर, ये तो ऐसा कीवी हो या ड्रैगन फ्रूट से निकलते हैं। और ये है छिपकली, ये भी अंडे देते हैं और सांप तो अंडे देता ही देता है। सांप बच्चे भी देता है, मैंने एक बार तो देखा है, लेकिन अधिकांश सांप अंडे ही देते हैं, है ना। तो बात समझ में आगे, कोई प्रॉब्लम तो नहीं किसी को? राइट ऑप्शन क्लियर है, समझ में आया होगा, बहुत बढ़िया। तो आगे बढ़ते हैं, एक बार जोर लगा के लाइक कर दो और आगे भी बढ़ा दो सेशन को। भारत में केंद्र शासित प्रदेशों की संख्या क्या है? नौ, ग्यारह, छह या सात। इनमें से कितने केंद्र शासित, हाँ अंडा फूट गया उसमें से निकल आया।
कितने केंद्र शासित प्रदेश है सबको पता होगा। मेरे हिसाब से सभी लोगों को केंद्र शासित प्रदेशों के बारे में पक्का पता होगा और मैं चाहूंगा आपका पक्का पक्का मुझे भी पक्का लग जाए। और आपने कहा कुल मिलाकर सात हैं, नहीं, गलत जवाब है। आपको समझा दें, हालांकि यहां आयोग ने इस पर गलती नहीं मानी थी, आयोग ने यहां पर अपनी गलती नहीं मानी। बहुत बढ़िया श्री राम। पहले नौ थे, पहले नौ थे, लेकिन अभी जो है ना अंडमान निकोबार और द्वीप समूह को एक कर दिया गया, तो अभी आठ हो गए हैं। इसलिए पहले, हाँ नहीं ये सात नहीं है, आयोग ने इसका आंसर नौ ही माना है, क्योंकि मैं पूरा डिटेल बता देता हूं आपको। पहले अच्छा समझो ये केंद्र शासित प्रदेश होते क्या है। सेंट्रल, जिनको यूनियन टेरिटरी बोलते हैं, इसका मतलब क्या होता है कि यहां पर सरकार तो कोई प्रदेश बना सकता है, लेकिन वहां पर जो रूल्स रेगुलेशन चलते हैं वो सेंट्रल में होने वाली गवर्नमेंट के चलते हैं, इसलिए उनको केंद्र शासित प्रदेश कहा जाता है। पहले मीनिंग समझो इसका मतलब क्या है, यानी वो कर तो कुछ भी सकते हैं अपने राज्य में, लेकिन उन पर रूल्स रेगुलेशन जो भी होगा, मॉनिटरिंग वो गवर्नमेंट की होगी, सेंट्रल गवर्नमेंट की। तो जो सरकार है वही वहां पर राज करती है। ऐसे में आप बोलते हैं ना गवर्नर का शासन जो राष्ट्र राष्ट्रपति चलता है, तो उनका जो शासन है वो क्या चलाता है, वो वहां का उप राज्यपाल चलाते हैं, जिसको राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत किया जाता है। ये शायद आपको पता होगा। हाँ अट्ठाईस, हाँ बिल्कुल ऑप्शन गलत है बिल्कुल, लेकिन ये आयोग ने नौ माना था, मैं वो उसका स्पष्ट दे रहा हूं आपको। तो इसमें अट्ठाईस राज्य नौ केंद्र शासित हैं थे पहले। राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों के आगे जिलों और छोटी छोटी इकाई बनती हैं। अब कुल केंद्र शासित प्रदेश हैं कौन कौन से? अंडमान निकोबार, चंडीगढ़, दमनदीप, दादर नगर हवेली, दिल्ली, जम्मू कश्मीर, लद्दाख, लक्षद्वीप और पाडुचेरी, पुडुचेरी। अब इन दोनों को एक कर दिया गया है, ठीक है ना। अब हुआ क्या, इसके आगे की बात सुनो। As of 2022 there are eight union territories, यानी आठ कुल मिलाकर के अब राज्य जो यूनियन टेरिटरी में आते हैं, which is not provided in the option, जो ऑप्शन में नहीं है। तो the union territories of Dadra Nagar Haveli and Daman and Diu were combined as single union territories on 26th of January 2020। तो 2020 में इनको एक, गौरव जी प्रणाम कैसे हैं, तो इन सबको इकट्ठा कर दिया है। तो यूटीज हाँ सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा उनको किया जाता है, ठीक है ना। और 31 अक्टूबर 2019 को जम्मू और Kashmir was removed from the status of its state and it covered into the union territory. और इसके बाद क्या हुआ, 2019 को जो हमारा कश्मीर था उसको राज्य से हटाकर यूनियन टेरिटरीज में डाल दिया था, तो क्योंकि वहां पर केंद्र का शासन चलता है, और उसको Ladakh was separated from Jammu Kashmir, Ladakh को अलग कर दिया गया था। तो ये जरूरी जानकारी जो आपको होनी चाहिए अपने देश के बारे में, ठीक है ना। तो राइट ऑप्शन क्या, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन इसका आंसर आयोग ने नो माना क्योंकि उनका पेपर पहले बन गया होगा और उन्होंने ध्यान नहीं दिया है, तो इसमें कॉन्ट्रडिक्टरी थी क्वेश्चन में, लेकिन अब पेपर में आएगा क्योंकि ऑप्शन में आठ था ही नहीं, इसलिए यहां पर केस भी किए लेकिन माना नहीं किसी ने। उन्होंने कहा हमारी किताब में तो नो ही लिखा है, मतलब उनकी किताब में जो नो लिखा है ना, चाहे दस साल बाद किताब वही चलेगी, नो ही रहेगा उनका, ठीक है ना।
राइट ऑप्शन क्या है? राइट ऑप्शन इसमें इसके अकॉर्डिंग नौ है, लेकिन अभी इसका आंसर आठ होना चाहिए था। तो ये देखो कितनी बड़ी गलती आयोग के द्वारा की जाती है। कोई प्रॉब्लम नहीं, चलती रहती बातें। आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित का मिलान कीजिए। ये मिलान जो करना है ये मैंने आपको बहुत बार बताया हूं कि मिलान कैसे। नहीं, वीडियो नहीं रुका है, video is working, there is no stoppage. Assam, Ladakh, Manali और राजस्थान, इनके सामान्य घर दिए हैं। हाउस बोट पत्थर के बने, फर्श छत लकड़ी की बनी, मिट्टी के घर कटीली झाड़ियों से बनी छतें, पत्थर लकड़ी के बने घर ढालू छतें और मजबूत बांसों से बने ढालू की छतें। अब देखो सवाल समझने की कीजिएगा। हाँ बिल्कुल टोटल आठ है। स्वाति मैं भी यही बोल रहा हूं, ऑप्शन नौ और आठ रहेगा तो क्या हो, वो आप आप नौ लगाएं, आठ रहेगा तो आठ देना है पिंकी आंसर। अब ये इस पर ऑलरेडी आपत्ति दर्ज हो चुकी है, अब इतना आयोग मूर्ख नहीं, वो आठ ही देगा, आप आठ आंसर लगाइएगा तो देखेंगे आपका जवाब क्या मिलता है मुझे आपकी तरफ से। हो के कोशिश पूरी जारी है आप लोगों की, और यहां पर सबसे फास्ट आंसर मुझे डी ऑप्शन मिलने के चांसेस थोड़े से बढ़ गए हैं। तो देख लेते हैं भाई ऑप्शन डी, तो श्री राम ने ऑप्शन डी दिया, लेकिन मुझे ऑप्शन डी श्री राम भैया गलत लग रहा है आपका, गलती कर दी आपने। चलो अब देखते हैं, पहले समझ लेते हैं। यह है असम के घर, समझते रहना, मैं आपको इसलिए कंप्लीट विजुअलाइजेशन दिखाता हूं जो आपके, क्योंकि विजुअलाइज चीजों को करते हो ना तो आप समझ जाते हो। ये असम के घर हैं जिनमें ढालू की छतें होती हैं और पानी बरसता है तो पानी आराम से गिर जाए, और साथ में जमीन से तीन से साढ़े तीन मीटर फुट ऊंचे वो बम्बू यानी बांस पर बनाते हैं, जिससे कि कभी पानी भर जाए तो पानी उनके घरों के अंदर ना जाए और वो सेफ और सुरक्षित रहें। इसके बाद आते हैं लेह लद्दाख के घर, क्योंकि लेह लद्दाख पर्वत क्षेत्र है, पहाड़ी क्षेत्र है, तो वहां पर क्या होता है, वो पत्थर ही मिलता है, तो वहां पर पत्थर के बने घर होते हैं और छतें होती हैं पत्थर से लकड़ी की बनी। ये होता है मनाली हिमाचल प्रदेश के घर। हिमाचल प्रदेश में हिम मतलब वहां क्या होती है, हिम पड़ती है, हिम मीन्स बर्फ पड़ती है, और बर्फ का वजन बहुत ज्यादा, अगर छत सीधी बनाओगे सपाट बनाओगे तो बर्फ इकट्ठी हो जाएगी और वो घर की छत को नुकसान पहुंचाएगी, उसमें नुकसान भी हो सकता है। इसलिए क्या होता है, इसलिए इसमें ऊपर से छत को ढाल बनाया जाता है बांस के अंदर, जिससे कि बर्फ आसानी से नीचे फिसल कर गिर जाए। ठीक है ना, बात समझ में आ गई। इसको बोलते हैं हाँ मनाली के घर। इसके बाद आते हैं राजस्थान के घर, क्योंकि राजस्थान शुष्क इलाका है, वहां पर क्या होती है, बहुत ज्यादा गर्म हवाएं चलती है दिन में, रात में तो मौसम ठंडा हो जाता है लेकिन दिन में गर्म हवाएं चलती हैं जो बहुत ज्यादा प्रॉब्लम करती हैं। तो ये मिट्टी के घर जो होते हैं ना, ये इसलिए बनाए जाते हैं जिससे कि जो गर्म हवाएं वो रुक जाएं और घर ठंडा हो जाए। ठीक है ना। अच्छा पलटी मार दी तो बात समझ में आ रही है, तो इस दैट क्लियर. और ये झाड़ियों से बनाए जाते हैं, तो झाड़ियों की छतें होती हैं, मिट्टी के घर उनको लीप पोत के बड़ा सुंदर बना के रख दिया जाता है, यहाँ गोबर का लेप कर दिया जाता है घर के आंगन में, और ये सुंदर दिखते हैं इसमें रहने वाले लोग। अच्छा कोई आप में से इस घर में रहा है, कोई इस घर इन घरों में रहा है? ये घर पहले हमारे यूपी में भी बनते थे, क्योंकि जो लोग गरीब वर्ग से थे उनके पास मिट्टी के घर वही बन, पहले बनते थे। मैं रहा हूं इन घरों में। एक्चुअली मेरा घर जब मैं छोटा था, कक्षा पांच तक, आ, कक्षा पांच तक हाँ, हमारा ऐसा ही घर था, हम उसी में रहा करते थे, मिट्टी वाले घर में, बड़ा आनंद आता था। मैं रहा हूं इसमें। एक्चुअली कक्षा पांच तक जब मैं पढ़ता था तो मेरा घर ऐसा ही था।
हाँ नहीं, यूपी में भी था, अब तो खैर बहुत कम हो गया है, लेकिन पहले था, मेरा घर ऐसा ही था। तो देखिए असम की बात करते हैं। असम, अब पता लगाना तो असम के घर क्या होंगे, आप कहेंगे असम के घर होंगे ऐसे वाले मजबूत बांस से बने घर। तो और इसमें कलर चेंज करना पड़ेगा, व्हाइट में दिख नहीं रहा है, ये वाला कर दूं मैं, असम मजबूत बांस के बने ढालू वाली छतों वाले घर, नो प्रॉब्लम, सही हो जाएगा। इसके बाद बात करते हैं लद्दाख के। तो मैंने क्या, लद्दाख में क्या होता है अभी बताया ना, पत्थर के बने घर है ना, फर्श छतें और लकड़ी की बनी छतें। मनाली में कैसे होते हैं, ऐसे पत्थर लकड़ी के ढालू वाली छतें, कर दे भैया इसी को। इसके बाद का राजस्थान मैंने कटीली झाड़ियों से बने घर है ना, ये वाले। क्लियर है? तो सारे ऑप्शन मिल गए हैं, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। तो राइट ऑप्शन सी लगा दें, सही जवाब है जी। अच्छा मिट्टी का आपका भी सुरजीत, चलिए हाँ मैं इसमें रहा हूं। चलो आगे बढ़ते हैं, एक और सवाल समझ में आ रहा है आपको। तो घर देख लो, असम के ऐसे, लेह लद्दाख के ऐसे, मनाली के ऐसे और राजस्थान के ऐसे। आप आगामी प्रदर्शनी के लिए प्रोजेक्ट बनाने हेतु अपनी कक्षा में गोंद की एक बड़ी बोतल लाए हैं ताकि छात्र प्रोजेक्ट बनाने के लिए उसका प्रयोग कर सकें। आपने छात्रों को बताया कि अगर गोंद की बोतल खाली हो गई तो नई बोतल नहीं मिलेगी, जैसे स्कूल में मास्टर बोल देते हैं यही है बस, इसी से करना पूरी क्लास को काम। इसलिए उन्होंने उस गोंद को, अच्छा अगर गोंद की बोतल खाली होगी तो नहीं मिलेगी, इसलिए उन्हें उस गोंद का प्रयोग किफायती तरीके से करना चाहिए। निम्नलिखित में से कौन सी क्रिया छात्रों को उन संसाधनों के विकल्प पर विचार करने में मदद करेगी जो सीमित मात्रा में उपलब्ध होते हैं? अब देखेंगे सीमित मात्रा में जो उपलब्ध होते हैं उनको बच्चा कैसे यूज करेगा, ये प्रश्न है आपके लिए, और मुझे उम्मीद है इस प्रश्न का जवाब तो शायद आप देने के लिए तैयार हैं। तो देखते हैं आपका जवाब हमें क्या मिलेगा। पहला ऑप्शन है छात्रों को गोंद में पानी मिलाकर उपयोग करने के लिए कहें। भाई ये कहाँ की दिमागदारी है कि भाई चाय तो है नहीं, ना ये मट्ठा है, दही भी नहीं है कि पानी मिला के दे दो। मैंने कहा ना ईवीएस में सवाल इतने लंबे लंबे भी पूछे जाते हैं अधिकांश रूप से कि पढ़ने वाला पहला वाला ऑप्शन भूल जाएगा, क्वेश्चन क्या था वो ऑप्शन में लग जाएगा। तो इस पर ध्यान से पढ़ना है, ठीक है ना। तो क्या हुआ, तो ये तो गलत बात हो गई, क्यों गोंद में पानी मिलाओगे, ये तो गलत बात है, बिल्कुल निहायत ही गलत है। एक पोस्टर लगाएं जो दर्शाए कि किन प्रोजेक्टों में गोंद का प्रयोग किया जा सकता, किन में नहीं, ये भी गलत है। आप एक फोटो पोस्टर लगा रहे हैं कि इन प्रोजेक्टों में गोंद का प्रयोग, बच्चा तो गोंद वाली चीज लाए जब तो गोंद का प्रयोग कर रहा है। छात्रों को साझा रजिस्टर लिखने के लिए कहें, उनमें कब, क्यों और कितना चम्मच, ओ my God, यानी बच्चों को कितना चम्मच गोंद लिया, क्या बच्चा कोई सही लिख देगा? अगर कोई गोंद दो चम्मच लेगा तो वो एक चम्मच भी नहीं लिखेगा, है ना। तो ये भी गलत तरीका होगा। तो अपनी परियोजनाओं पर काम करने के साथ ही, यानी जिस प्रोजेक्ट पर वो काम कर रहे हैं उन छात्रों को विभिन्न सामग्री की सूचीबद्ध करने के लिए कहें जो चिपचिपी हैं, जिनमें चिपचिप की जरूरत पड़ेगी, जहां चिपकाने की जरूरत पड़ेगी, जहां आवश्यकता है। तो राइट ऑप्शन क्या है, उनको परियोजना के माध्यम से समझाएं। ऑप्शन नंबर फोर एकदम सही जवाब होगा। राइट ऑप्शन पलटी मार रहे हैं, मारो पलटी, क्योंकि आज का पेपर थोड़ा टफ है, मैं बता दूं। और इसी के साथ सौ पूरे हुए आप लोगों को तालियां। तो भाई यहां पर पलटी मारने की बात क्यों, क्योंकि सवाल थोड़े से टफ हैं, इसको समझते चलो। एक और सवाल इंग्लिश में है, मैं इस पीडीएफ को शेयर कर दूंगा ग्रुप में, तो आप इंग्लिश भी पढ़ लीजिएगा जो इंग्लिश वाले बच्चे हैं। देखो कितने बड़े बड़े सवाल हैं।
प्रयोग के उपयोग से विशिष्ट निष्कर्ष प्राप्त करने का निम्नलिखित में से कौन सा सर्वश्रेष्ठ उदाहरण है? कौन सी सब्जी जल्दी खराब हो जाती है, जानने के लिए यह गिनकर समझना कि कौन सी सब्जी जल्दी सड़ जाती है। तो देखो सवाल को समझने की कोशिश करेंगे और जानने की प्रयास करेंगे तो प्रयोग के उपयोग से विशिष्ट निष्कर्ष आपको प्राप्त करने हैं, इनमें से कौन सा प्रयोग के उपयोग पर है। तो कौन सी सब्जी जल्दी खराब हो जाती है जानने के लिए यह गिनकर समझना कि कौन सब्जी सड़ जाती है। गिनकर मतलब आलू गोभी सड़ जाती है ना, टमाटर पर, ये तो पॉसिबल नहीं है ना, प्रयोग थोड़ी हो रहा, काउंटिंग हो रही है। अपने जिले में अध्ययन यात्रा पर जाकर विभिन्न स्रोतों, अब देखो अध्ययन यात्रा पर जाओगे और विभिन्न स्रोतों का पता लगाओ कि स्रोत मतलब जहां से चीजें मिलती हैं, तो उसमें ये सर्वश्रेष्ठ उदाहरण नहीं किसी भी उपयोग का, प्रयोग के उपयोग यानी जो प्रैक्टिकल कर रहे हैं उसका यूजेस का तो उसमें कुछ भी नहीं है। पता लगाने के लिए मानव आंख कितनी दूर तक देख सकती है, ये सिर्फ एक फिक्स्ड लेंथ है। प्रत्येक छात्र को दूर से वर्णमाला पढ़ने के लिए कहना, ये एक एक्टिविटी है उनकी आई टेस्ट का। इसके साथ हम बात करें चौथा ऑप्शन क्या कहता है, यह समझने के लिए कौन सा तरल तेजी से बहता है। प्रत्येक तरल की एक बूंद प्लेट पर डालना और प्लेट को तिरछा करना सबसे अच्छा एग्जांपल है, क्योंकि कौन सा, अब देखो आप ऑयल रखेंगे, आप पानी डालेंगे, आप पेट्रोल डालेंगे, आप ग्लिसरीन डालेंगे और आप बच्चों को दिखाएंगे इसको डाला तो ये क्या है, इस एग्जाम्पल से, इस उपयोग से बच्चा विशिष्ट निष्कर्ष पर पहुंचेगा ना ऑन the spot कि भाई पानी बहुत तेज बह गया, ग्लिसरीन धीरे धीरे बही, सरसों का तेल जो था वो उससे कम समय में बहा। तो ये एकदम सही एग्जाम्पल होगा उनको प्रैक्टिकल कराने का कि कौन सा तरल किस दिशा में कितनी तेजी से बहता है। और राइट ऑप्शन आपकी तरफ से मिला है 103, बच्चे बहुत बढ़िया। और जवाब मिला है मुझे ऑप्शन नंबर 4। बहुत ही खूबसूरती से आप लोग पढ़ रहे हैं, ऐसे ही पढ़ते रहो। एक और सवाल ले लेते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा शैक्षिक उद्देश्य ऐतिहासिक स्मारक विषय के लिए विशिष्ट, मापने योग्य और प्राप्य है? Which of the following educational objective are specific, measurable and achievable for the subject historical monuments? तो देखेंगे आपका मुझे जवाब क्या मिलेगा। छात्र ताजमहल की एक वास्तुशिल्प योजना को उचित पैमाने पर तैयार करें। यानी बच्चों को बोला है आपने कि ताजमहल का फोटो बनाओ, ताजमहल का चित्र बनाओ और उसको करने के प्रयास करो। तो ये क्या आपको लगता है सही है? समझना, ऐतिहासिक स्मारकों के महत्व को पहचानते हुए उनको संरक्षित करने में मदद करेगा। यानी ये आपको जो मापने योग्य चीजें क्या हैं कि विशिष्ट मापने और योग्य के उनको संरक्षित करेगा। विद्यार्थियों को पता चल जाएगा कि अतीत में स्मारकों के निर्माण के लिए पत्थर का उपयोग क्यों किया जाता था। छात्र गोलकुंडा किले के निर्माण में प्रयुक्त विभिन्न सामग्री और उनके उद्देश्यों के आधार पर वर्गीकृत करेंगे। हालांकि यहां आप अपने ऑप्शंस को चूज कर सकते हैं सभी, यहां आप अभी सभी ऑप्शंस को चूज कर सकते हैं कोई भी, लेकिन प्रॉब्लम क्या है, क्योंकि आप एनसीईआरटी पढ़ रहे हैं और एनसीईआरटी में स्पेशल जिक्र किस चीज का है, गोलकुंडा का। वहां गोलकुंडा का किला है जहां पर बार बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो उस गोलकुंडे किले के आधार पर अब देखो इसमें क्या हुआ, इसने बोला पत्थर, तो भाई सामग्री का मतलब क्या है, सीमेंट, रोड़ी, बदरपुर, पत्थर कहां से आया।
उसके जो भी चीज है सामग्री में सब कुछ आ गई ना, कहां से शिल्पकार आए, कहां से आपने उनको इकट्ठा किया, कैसे बना, इन सब के उद्देश्यों के आधार पर वर्गीकृत करना सबसे अच्छा एग्जाम्पल है, क्योंकि यहां पर आप सब चीज माप सकते हैं, प्रीवियस सारी चीजें इसमें दी हुई हैं। तो राइट ऑप्शन लगा दे बिल्कुल तरीके से और सही जवाब दे दें आपकी तरफ, और सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर, एकदम सही जवाब है, बिल्कुल सही। इसी तरह से डी धोखा सही, धोखा नहीं देगा। एक और सवाल देखो, इस पेपर में सवाल बड़े बड़े हैं, देख लेते रहना। इन क्वेश्चन सवाल प्रश्न जो पेपर हुआ ये आठ तारीख का, इसमें क्वेश्चन का लेवल थोड़ा सा बड़ा था, है ना, थोड़े बिग बिग क्वेश्चंस थे। एक दूसरे देश से नया छात्र अपनी कक्षा में शामिल होता है, उसे मुख्य रूप से स्थानीय छात्र शामिल, यानी आपने कोई, जैसे हम पढ़ाते हैं कॉलेज में तो वहां पर लगभग ट्वेंटी नाइन कंट्रीज के स्टूडेंट हमारी क्लास में पढ़ते हैं, विभिन्न देशों से बच्चे हैं। जिस यूनिवर्सिटी में पढ़ाता हूं वहां पर लगभग उनतीस यूनिवर्सिटी, उनतीस देश के बच्चे हैं मेरी क्लास में, जो मैंने काउंट किए हैं अपनी क्लास में। तो आप इसे छात्र को विविधता का महत्व सिखाने के लिए समावेशन, अब मुझे क्या करना चाहिए कि उनको बच्चों को इंक्लूड कर लूं, उनको समझाने का, क्योंकि भाई हो सकता है जो दक्षिण अफ्रीका से बच्चा आया वो इंडिया के बच्चों के साथ मैच ना करे, है ना। तो ये क्या है बताऊंगा श्री राम। तो बात समझें, स्थानीय छात्र नए छात्रों को बताएं कि आपके क्षेत्र में क्या करना चाहिए। श्री राम लास्ट में बताऊंगा, लास्ट में बता दूंगा, मुझे याद दिलवा देना। स्थानीय छात्र नए छात्रों को बताएं कि आपके क्षेत्र में क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। मतलब वो बच्चे उन बच्चों को ये गाइड करें कि जहां तुम रहते हो तुम्हारे क्षेत्र में ये होना चाहिए। तो क्या ये बात सही होगी? नहीं, वो उसको कटाक्ष करने की कोशिश कर रहे हैं, तो क्या कटाक्ष करना सही बात होगी? गलत है ना, काट दें। कक्षा में प्रत्येक छात्र को दूसरे देश के बारे में अपने दृष्टिकोण को और ज्ञान को बता बारे में बताने दें, यानी उसमें अपना दृष्टिकोण क्या है। अब मान लीजिए पाकिस्तान का बच्चा आ गया, तो आप तो आपका दृष्टिकोण तो चाहे आप जानते हैं कुछ पाकिस्तान के बारे में, नहीं जानते हैं, तो आपका दृष्टिकोण तो एक ही होगा, क्या चल क्लास से बाहर निकल, तू कैसे आ गया क्लास में, यही होगा ना। तो ये गलत होगा। प्रत्येक बच्चे को घर में प्रचलित व्यवहारों में समानता और अंतर के बारे में बिल्कुल, क्योंकि आप कक्षा में पढ़ते हैं तो उनके आसपास का एनवायरनमेंट, उनके परिवार में लोग कैसे रहते हैं, कैसे वो चीजें बनाते हैं, उसके बारे में डिस्कशन करेंगे तो सबसे बेस्ट होगा। तो राइट ऑप्शन क्या होना चाहिए? ऑप्शन नंबर सी, कला को नए छात्र के देशों के बारे में बताएं, जैसे कि लोग कैसे व्यवहार करते हैं, वो किस चीज को महत्व देते हैं। इससे भी जरूरी क्या है, आप व्यवहारों पर चर्चा करें। और मैंने कहा ना, ईवीएस की क्लास में डिस्कशन, ऑब्जर्वेशन ये बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है। डिस्कशन और ऑब्जर्वेशन बहुत बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है। तो आप इस बात का हमेशा याद रखें कि बच्चों के साथ जहां पर डिस्कशन मिले आप कराएं बच्चों को, और उससे बच्चे जानेंगे। जो उन्होंने कहा है ऑप्शन नंबर सी, वो एकदम करेक्ट आंसर दे रहे हैं। एक और सवाल, इनमें से कौन सा अभ्यास संरचनावादी दृष्टिकोण से सबसे अधिक मेल खाता है? संरचनावादी स्ट्रक्चरलिस्ट को बोलते हैं इसको।
विभिन्न देशों जिनके बारे में छात्रों ने सुना होगा कि पहचान करने के लिए ग्लोब का उपयोग करना। अब सवाल को समझो, ये सवाल ऐसे हैं जो बहुत ही यूनिक हैं, ये आपने पढ़े भी नहीं होंगे और आप इनको समझने का प्रयास करें। नीचे से पढ़ता हूं मैं, एक किले की विभिन्न संरचनाओं के लिए उपयोग की व्याख्या करने के लिए ग्राफिक आयोजक का उपयोग करना। यानी आप क्या कर रहे हैं, आप किसी ऑर्गेनाइजर को बुला रहे हैं जो आपको दिखाए ग्राफिक के आधार पर दृष्टिकोण संरचनावादी। भाई यहां पर वो दिखाएगा, हमने पूछा बच्चे के लिए संरचनावादी करना है तो ये बच्चा थोड़ी दिखा रहा है, तो बच्चे के पर्सपेक्टिव से आपको क्वेश्चन का आंसर देना है। तो इस बात का याद रखिएगा कि बच्चे के पर्सपेक्टिव से आपको बोलना है। और लाइक कर दो भाई, लाइक करने में कंजूसी ना किया करो, लाइक करने में प्रॉब्लम मत झेला करो। उनके अनुकूलन की पहचान करने के लिए जानवरों के कानों की तस्वीरों का उपयोग करना। भाई स्ट्रक्चर रचनावादी में अगर आप पूरी बॉडी दिखाओ तो समझ में आता है, आप सिर्फ कान की बात करोगे इट्स नॉट पॉसिबल. पास के बगीचे में विभिन्न प्रकार के पत्तों को तोड़कर उनकी रूपरेखा बनाना। नहीं, आप गए और आपने बच्चों को पत्ते तोड़कर दिखाए और बात बताई कि इस पत्ते की आकृति ऐसी होती है, हो सकता है सही हो। विभिन्न देशों जिनके बारे में छात्र ने सुना होगा कि पहचान करने के लिए ग्लोब का उपयोग करें, और बच्चे का ग्लोब यूज करना सबसे ज्यादा, क्योंकि उसमें स्ट्रक्चर्ड वे क्यों है, क्योंकि पूरी पृथ्वी को एक ग्लोब पर दिखाया गया, उससे अच्छी स्ट्रक्चर्ड चीज क्या है कि आप पूरी पृथ्वी को उस ग्लोब पर दिखा रहे हैं और बच्चों को आइडेंटिफाई करने के लिए करें तो बच्चे की जो संरचनात्मकता थिंग है वो बढ़ेंगी। और राइट ऑप्शन ग्लोब पर देखना बच्चा, क्योंकि उसके प्रैक्टिकल में है ग्लोब, अभी मैंने आपको दिखाया, अभी ग्लोब बच्चे के लिए है तो वो ग्लोब के आधार पर यूज करेगा। तो इसमें सबसे क्या होगा दृष्टिकोण कि सबसे अच्छा मेल खाएगा कि बच्चों को ग्लोब दिखाएं। ये सारे ही ठीक हैं, ऐसा नहीं इनमें से गलत है कोई सा, ये सारे ही संरचनावादी दृष्टिकोण से मेल खाते हैं, लेकिन सबसे ज्यादा मेल कौन सा खाएगा, बच्चों को पृथ्वी के बारे में ग्लोब के आधार पर बताना। राइट ऑप्शन क्या है, ऑप्शन नंबर एक एकदम सही जवाब मानिएगा आप। बहुत बढ़िया तरीके से एक और सवाल, यदि आप अहमदाबाद गुजरात में स्थित हैं और भारत के मानचित्र पर अहमदाबाद और दिल्ली के बीच की कोई सरल रेखा खींचते हैं तो अहमदाबाद से दिल्ली की दिशा क्या होगी? आप बताइए। अहमदाबाद में हैं आप और जी आ, सबसे बढ़िया बी होगा क्योंकि बच्चा खुद करता है, कुछ बनाता है। हाँ ये पत, देखिए श्री राम, पत्तियां ऑलरेडी बनी हुई हैं और वो प्राकृतिक चीजें हैं, और प्राकृतिक संरचना से ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है कि आप ह्यूमन ने क्या संरचनावाद किया है, ठीक है, तो इस पर थोड़ा ध्यान दीजिएगा। इज that clear, बात समझ में आई? तो स्ट्रक्चर आपने क्या किया है उसको दिखाओ, प्रकृति ने चित्र बनाए हैं, वो प्रकृति की देन है। तो राइट ऑप्शन क्या होगा, उत्तर पूर्व। चलो इसको समझ लेते हैं। देखें ये हमारा नक्शा है, आप जानते हैं हम कहां पर हैं, हम गुजरात की बात कर रहे हैं। तो भाई हम देख लें गुजरात, चलो एक बार, हाँ ये हमारा गुजरात है ना भाई। अब गुजरात से दिल्ली की बात करते हैं, दिल्ली ये हो गई यहां पर। अब देखो नक्शा कैसे पढ़ते हैं आप, नक्शा पढ़ना आप सभी को आता होगा। ये हमारा भारत, कोई भी नक्शा को हम ऐसे पढ़ते हैं जब भी उसको चार भागों में तोड़ते हैं। ऊपर होता है उत्तर, नीचे होता है दक्षिण, नीचे राइट में होता है पूर्व, लेफ्ट में होता है पश्चिम।
तो अब देखो जब ये दिशा कौन सी होगी, अगर मैं इस दिशा को निकालूं तो कौन सी दिशा है, उत्तर और पूर्व। तो ये जो आप बात कर रहे हैं, किसकी बात कर रहे हैं, उत्तर पूर्व की बात कर रहे हैं। तो गुजरात से जो दिल्ली है वो किस दिशा में है, वो उत्तर पूर्व में है। Is that clear? बात समझ में आ गई? बहुत आसान था ये मैप पढ़ना तो आपको शायद अच्छे से आता होगा, और नहीं आता है तो समझ लो, इसमें मैं आपको पहले ही बता चुका हूं, क्योंकि सवाल बहुत बार क्या पूछे गए हैं कि भाई बंगाल की खाड़ी के आसपास के पास वाले क्षेत्र कौन से हैं, या आपसे पूछ लेता है कि भाई अरब सागर, इधर ये अरब सागर है, बता दूं ये अरब सागर है, इधर बे ऑफ बंगाल है, इधर हिमालय है। तो ये समझ लीजिएगा, यहां पर गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटका, केरला, ये सब अरब सागर के किनारे बसे हैं। इधर तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, वेस्ट बंगाल, ये किसके सहारे, ये बे ऑफ बंगाल के सहारे बसे हुए हैं। तो इसको आप समझ लीजिएगा जी। ये तो बड़ा आसान है, इसका मैं क्लास ही ले लेता हूं अलग से, मैं आपका डोंट वरी, ठीक है ना। हाँ तो ये बस समझ लो भाई। आप देखो, आप नक्शा देख रहे हो ना, लेफ्ट हैंड की तरफ आपका अरब सागर है, अब इसके देश यहां से मिलाते चले जाओ बस। चलो आगे बढ़ते हैं। पोचमपल्ली एक शहर है जहां के अधिकांश परिवार बुनाई का कार्य करते हैं। आप सभी जानते हैं पोचमपल्ली बहुत फेमस है क्योंकि वो सिल्क से साड़ीज के लिए बहुत फेमस है, यानी जो रेशम की साड़ियां हैं वो बनाई जाती हैं। कोशिश करूंगा ज्योति। तो विशेष प्रकार का वस्त्र बुनते हैं पोचमपल्ली, क्योंकि जो वस्त्र यहां बुना जाता है उसको पोचमपल्ली के नाम से जानते हैं। यह शहर किस सुंदर चमकदार रंग साड़ियों को बनाती है, किस राज्य का भाग है? तमिलनाडु, केरल, कर्नाटक, तेलंगाना। तो आप जानते हैं पहले ये आंध्र प्रदेश में था, लेकिन अभी आंध्र प्रदेश और तेलंगाना अलग हो गए हैं, तो ये तेलंगाना में चला गया है। और सही जवाब है ऑप्शन सही। और ये हैं हमारे बुनते हुए इन साड़ियों को, रेशम की साड़ी यहां पर बनाई जाती है, सिल्क साड़ीज के लिए बहुत फेमस है, ठीक है ना। और इसी को कहा जाता है पोचमपल्ली। तो ये जो कपड़ा बुनते हैं इसका नाम पोचमपल्ली है, इस शहर के नाम पर, ठीक है ना। तो ये पोचमपल्ली कहाँ है? ये तेलंगाना में है। बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं, एक और सवाल। मिजोरम में जब फसल का काम समाप्त होता है तो लोग एकत्र होते हैं, त्योहार मनाते हैं, एक साथ खाना पकाते हैं, खाते हैं, मजे करते हैं, गाते हैं, नाचते हैं। उनके विशेष नाच का नाम क्या है? और देखो ये आपको ऐसा हर एक सवाल आपको बता रहा हूं, हर एक पेपर में ये सवाल आपको मिल रहा है। आप देख रहे होंगे ना, जितने भी क्वेश्चन पेपर मैंने लगभग पढ़ाए हैं उनमें ये नृत्य वाला सवाल जरूर मिला है। तो इस बार इन्होंने एक पकड़ा तो अगली बार दूसरा भी पकड़ेंगे। तो आपको बता दें, आप झूम तो सब जानते हैं, झूम खेती होती है, तोरंग जंगल का नाम है, कुड़ुक वहां झारखंड की भाषा, और ये सब उसके क्या है, तोरंग वहां के जंगल का नाम है। और चेराओ जो है वो मिजोरम का डांस है, जहां पर ये मैंने आपको बताया भी था कुछ इस तरह का डांस होता है, जहां पर चार लोग बांस को, चार पांच लोग बैठ जाते हैं बांस को लेकर के, और लोग उनके बीच में आकर अपनी पारंपरिक वस्त्रों को पहन करके डांस करते हैं, ढोल बजते हैं, ढोल की ताल पर वो बांसों को पीटते हैं और बजा देते हैं। तो इसका बता दूं, चेराव नृत्य इसको बोलते हैं, मिजोरम का पारंपरिक नृत्य है। इसमें आमतौर पर छह से आठ लोग जमीन पर क्षैतिज रूप से स्थित दूसरे बांस की डंडियों पर बैठते हैं और 2010 में इसका गिनीज वर्ल्ड बुक में नाम दर्ज हुआ क्योंकि सबसे ज्यादा लोगों ने इस डांस पर नृत्य किया था नृत्यकियों ने, और इसे मिजोरम के सबसे पुराने नृत्य के रूप में जाना जाता है। अगर कोई पूछे सबसे पुराना नृत्य कौन सा है मिजोरम का, तो वो चेराव नृत्य है, और अधिकतर ये खुशी के मौके पर फसल की कटाई पर किया जाता है। तो ये आप नोट कर लीजिएगा क्योंकि इसके संबंधित क्वेश्चन बन सकते हैं एग्जामिनेशन में। ओके, बहुत बढ़िया। नीचे प्याज की खेती करने की प्रक्रिया के कुछ चरण दिए हैं। प्याज की खेती, जिसको प्याज को आप खाते हो, उसकी खेती के कुछ चरण दिए हैं। क्या है? खरपत, ये सवाल भी रिपीट है, दूसरी बार आया, पहले भी शायद ये 16 दिसंबर या फिर 20 दिसंबर के पेपर में था ये क्वेश्चन। खरपतवार हटाना, गुड़ाई करना, बीज बोना, प्याज के ऊपर सूखी पत्ती हटाना या प्याज को उखाड़ना। अब जो लोग ग्रामीण क्षेत्र से वो जानते होंगे हर एक सब्जी इसी तरह से उगाई जाती है, है ना, हर एक सर्दी इसी तरह सब्जी इस तरह से उगाई जाती है। तो पहले क्या करोगे आप भाई, लाइक तो करते रहो, लाइक में इतनी कंजूसी क्यों करते, मैं ये नहीं समझ पाता हूं। लाइक करते रहो भाई, लाइक करने में भी बार बार बोलना पड़ता है। जैसे इतने सारे लोग हैं क्लास में, हैं डेढ़ सौ लोग और लाइक मिला है सिर्फ सत्तर। मैं इस बात से परेशान हूं, क्यों भाई, क्या लाइक देने में खून तो कम नहीं होता है? तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, सबसे पहले बीज बोएंगे या सबसे पहले गुड़ाई करेंगे। सबसे पहले खेत में गुड़ाई की जाती है ना, सबसे पहले खेत को खोदा जाता है, जोता जाता है, उसके बाद उसमें हम बीज बोएंगे, ये बात आप जानते हैं भी। उसके बाद सीधी बात है बीज बोना पड़ेगा ना। बीज बोने के बाद उसमें से हम जो खरपतवार वीड्स होते हैं, जो यानी जंगली पौधे या घास खरपतवार हो जाते हैं, उसको हटाते हैं। उसके बाद हम प्याज को उखाड़ते हैं और जब वो सूख जाते हैं उसके ऊपर वाले पत्ते को काट देते हैं। इसका मतलब यही तो होगा। अगर मैं सारे स्टेप्स को इकट्ठा करूं तो बात समझ में आ गई। तो सबसे पहले देख लो हमने क्या काम किया। सबसे पहले हमने गुड़ाई की, और जब गुड़ाई कर डाली तो हमने क्या काम करा, सबसे पहले बी आएगा, उसके बाद हमारे पास क्या आएगा, उसके बाद सी आएगा, उसके बाद ए आएगा, उसके बाद ई और फिर डी, है ना। क्योंकि सबसे पहले क्या करोगे, गुड़ाई, उसके बाद बीज बोओगे, उसके बाद उसमें से खरपतवार हटाओगे, उसके बाद प्याज को उखाड़ोगे और लास्ट में उसके ऊपर वाली पत्ती को काटकर ऐसी प्याज दे दोगे। देखो प्याज जब होती है तो इस तरह से होती है ना, हालांकि हम इसको ग्रीन को भी खाते हैं। तो ये जो है ये प्याज है, जब इसको उखाड़ते हैं तो उखाड़ के इस वाले भाग को काट दिया जाता है और ऐसी प्याज आपके घर पे परोस दी जाती है जो आप प्यार से खाते हैं, ठीक है ना। बहुत बढ़िया। तो बढ़े आगे एक और सवाल की तरफ। प्याज की खेती करना सीख गए आप लोग, आगे से प्याज उगाना। नीचे दिए गए जीव क्रम से जंतुओं के किस वर्ग में आते हैं? छिपकली, चमगादड़, कल चिड़ी और बिच्छू। तो इनमें से कौन से जानवर हैं, which which class of animals do the following organism belongs respectively? Lizard, bat, cricket और स्कॉर्पियंस।
तो जवाब मिलेगा क्या? आप सभी जानते हैं, शायद इसको बहुत अच्छी तरह से पढ़ भी चुके हैं, आप जानते भी हैं। भाई हम आपको बता दें तो बहुत सिंपल आंसर आपके सामने मिल जाएगा। तो देख लेते हैं, क्या छिपकली स्तनधारी होती है? मैंने अभी बताया ना, छिपकली क्या देती है? अंडे देती है। तो छिपकली सरीसर्प है जो दीवारों पर चलती है, ऐसा हो सकता है ना? तो छिपकली को मैं सरीसर्प मान लूं क्योंकि वो कहाँ चलती है? हाँ, ऐसे चलती दीवारों पर, तो छिपकली को हम मानते हैं सरीसर्प, तो ये तो सरीसर्प हो जाएगा। चमगादड़ एक ऐसा पक्षी है जो बच्चों को दूध पिलाता है, है ना, स्तनपायी है। ये तो बहुत अच्छा क्वेश्चन है। कलचिड़ी क्या है? एक चिड़िया है, है ना, कलचिड़ी पक्षी है ना, और बिच्छू एक कीट में आता है। तो इसका ऑप्शन लगा दें ऑप्शन नंबर टू, क्योंकि ये सब आपको पता होना चाहिए। छिपकली क्या है? सरीसर्प है, अंडे देती है। चमगादड़ दूध पिलाती है अपने बच्चों को, पक्षी कलचिड़ी पक्षी है और बिच्छू कीट के रूप में आता है। आगे बढ़ते हैं एक और सवाल की बात। सुश्री वैष्णवी समुदाय से प्राप्त उदाहरणों का प्रयोग करते हुए पर्यावरण में चीजों को अन्योन्याश्रिता का विचार सिखा रही हैं। वो इंटरडिपेंडेंसी सिखा रही हैं। अन्योन्याश्रिता मतलब हम एक आदमी दूसरे पर कैसे डिपेंड है, बात समझ में रहे, हम कैसे डिपेंड दूसरे पर हैं, इसको दिखा रही है। निम्नलिखित में से कौन सा उदाहरण इस धारणा को समझने के लिए सबसे उपयुक्त है? कूड़ा एकत्र करने की जमीन, खेल का परित्यक्त मैदान, नाई, पुलिस थाना। देखेंगे आपका जवाब क्या मिलेगा, यानी garbage collection area, abandoned playground, hair dresser यानी बार्बर, पुलिस स्टेशन। और राइट ऑप्शन बहुत अच्छा प्रश्न है और मजेदार प्रश्न भी है। अब ये अन्योन आश्रित आपको समझ में नहीं आ रहा होगा, इसका मतलब होता है इंटरडिपेंडेंसी, नहीं मैं दूसरे पर कैसे आश्रित हूं। इस आश्रित को आ, इसके बाद कराऊंगा सतीश, आश्रित हैं अब तो आश्रित क्या, बी ऑप्शन। अरे भाई खेल का परित्यक्त मैदान, यानी जो खेल का मैदान कैसे, अब जब कोई चीज होगी डिपेंडेंसी तो आपकी होनी चाहिए ना, खेल के मैदान पर डिपेंडेंसी कैसी है, वो तो जमीन है, आप जाके उसमें खेल लो। हाँ राइट ऑप्शन है नाई, बार्बर, क्योंकि आप अपने बाल कटाने के लिए उस नाई पर डिपेंड हैं, क्योंकि नाई के बिना, बार्बर के बिना, हेयर ड्रेसर के बिना आपकी हेयर ड्रेस नहीं होगी। राइट ऑप्शन सी है, किसी ने सोचा नहीं होगा नाई भी आएगा ऑप्शन में, तो नाई यानी जो बार्बर है उस पर इंडिपेंडेंट आप आश्रित हैं, क्योंकि आपका बाल कहते हैं ना कि कोई भी इस जमाने में राष्ट्रपति भी सिर झुकाता तो सिर्फ एक आदमी वो है क्या, बार्बर। नाई के आगे सबसे झुकाते हैं क्योंकि उसको बाल काटने होते हैं, जब उस तरह गर्दन पर होता हाँ जी हाँ जी करते हैं ना। तो राइट ऑप्शन क्या है, आश्रय, यानी वो किस पर आश्रित है, इसलिए मैंने हिंदी का वर्ड है अन्योन आश्रयता, यानी हम किसी दूसरे व्यक्ति पर क्या आश्रित हैं, उसका एग्जाम्पल आपको बताना है कि जैसे बाल कटाने के लिए हम बच्चों को बोलते हैं वहां जाना है, सोचे जिन्होंने सी, एकदम बढ़िया है, नाई इसका सही जवाब है, बहुत ही बढ़िया। आगे बढ़ते हैं, एक और सवाल की बात करते हैं। नीचे दिए कथनों में अल-बरूनी जो एक विद्वान थे जिन्हें हमारे देश का भ्रमण हजारों वर्ष से भी पूर्व किया था, के बारे में सही कथन बताना है। अल-बरूनी हमारे देश आए थे, उन्होंने बहुत सारी किताबें लिखी जो इतिहास में दर्ज हैं और उनके आधार पर हम अपने प्रीवियस इतिहास को जान पाते हैं। उन्होंने भारत की तारीफ भी की है और अच्छा राजेश बहुत बढ़िया, तो उन्होंने तारीफ भी की, उस तारीफ के आधार पर आपको बताना है इनमें से कौन कौन से स्टेटमेंट सही है। वह एक यात्री थे जिन्होंने हमारे देश का भ्रमण किया और जो प्रश्न को उसके बारे में लिखा, सही बात है ना। देखो भाई यहां पर भ्रमण के ऊपर ही लिखा हुआ है, तो क्या मैं ऑप्शन नंबर एक को सही कर दूं? कोई प्रॉब्लम तो नहीं होगी किसी को? तो ऑप्शन नंबर एक तो अलबरूनी साहब के बारे में बिल्कुल सही है, ठीक है। दूसरे स्टेटमेंट की बात करते हैं। दूसरा स्टेटमेंट क्या है कि वह अफगानिस्तान से आए थे। मैं इसको होल्ड पे रखता हूं, ठीक है ना। वैसे गलत स्टेटमेंट है, मैंने काट दिया क्योंकि वो अफगानिस्तान से नहीं आए थे, वो किसी और देश से आए थे, पूछूंगा बाद में। उन्होंने उन चीजों के बारे में लिखा जो उन्होंने अपने देश से भिन्न लगी। बिल्कुल भाई, जो कोई आदमी अपने देश में आएगा, फॉर एग्जाम्पल आप कहीं किसी के यहाँ जाते हैं और आप जैसे जाते हैं तो आप ऑब्जर्वेशन करते हैं ना, क्या करते हैं, जैसे मान लिया आप अपने घर में रहते हैं और अपने मामा के घर चले गए और मामी ने घर को बहुत अच्छा सजाया हुआ है, उन्होंने पूरा डिजाइनिंग करा हुआ, तो आप कहेंगे अरे मम्मा पता मामी का घर बहुत अच्छा था, उन्होंने जो है ना इतने ऐसे वहां पर झूमर लटक रहा था। तो ये क्या है, ये आप बता रहे हैं, लेकिन अलबरूनी साहब ने वो देखा, उन्हें आश्चर्य हुआ, अरे हमारे देश में तो ऐसा कुछ भी नहीं होता, यहां ऐसा हो रहा है। तो उन्होंने क्या काम किया, उन्होंने उसको लिखा। सही बात है। उनकी पुस्तक से हम अपने देश के भूतकाल और सांस्कृतिक विरासत में बहुत कुछ जानकारी प्राप्त करते हैं, क्योंकि अगर आपको प्रीवियस में जाना है, इतिहास में जाना है, भूतकाल में जाना है, तो किताब ही उनका स्रोत है, क्योंकि किताब में चीजें रिकॉर्ड है। तो उन्होंने वो अपनी किताबों में लिखी है, तो वहां पर मिलेगा, सही है। उन्होंने विशेष रूप से हमारे देश के लोगों को तालाब बनाने की, बिल्कुल उन्हें सबसे ज्यादा प्रभावित किसी किए थे तालाब ने, कि लोग यहाँ पर पानी कैसे इकट्ठा करते हैं, पानी इकट्ठी करने की अद्भुत और आश्चर्यचकित करने वाली कला यहाँ पर विराजमान थी। उन्होंने उस कुशलता को भी अपनी किताब में लिखा। तो मैं इसको भी सही बताता हूँ। तो मेरे हिसाब से इसमें ऑप्शन नंबर बी गलत है, तो आप लगा लो कौन सा सवाल सही है। अब तो पता लग गया होगा आंसर क्या है, तो आपको समझ में आया ना आंसर कौन सा सही, तो मैं इसको ए लगा दूं बिल्कुल, क्योंकि इसमें बी नहीं है, बाकी सब ठीक है। तो और अलबरूनी साहब के बारे में थोड़ी सी बात अब डिटेल में कर लेते हैं, ठीक है ना। चलो देख लेते हैं अलबरूनी साहब के बारे में क्या कहानी है और अलबरूनी साहब ने क्या था। अलबरूनी का जन्म 973 में वर्तमान उज्बेकिस्तान के ख्वारिज्म में हुआ था, यानी ये बात सही बताई ना मैंने, तो क्या था उज्बेकिस्तान, ये मैंने पूछा था, आपने शायद मुझे आंसर नहीं दिया, मैंने बोला था कि आप बताइए इसका आंसर क्या होगा। ये उज्बेकिस्तान के थे, वहां पर इनका जन्म हुआ था। अलबरूनी ने कई पुस्तकें लिखी, जो भी देखा उसका ध्यानपूर्वक उन्होंने अवलोकन किया, ऑब्जर्वेशन किया, उसे लिखा। उन्होंने विशेष रूप से उन चीजों के बारे में लिखा जो उन्हें अपने देश से बहुत अलग लगी, जैसे वास्तुकला और लोगों की जीवन शैली। अलबरूनी ने ध्यान से देखा, जो कुछ उन्होंने देखा उसका विवरण उन्होंने किताब में लिख दिया और उनके नाम पर डाक टिकट भी इशू हुआ था, ठीक है ना, किताब किताबुल हिंद। तो ये उनका नाम पर एक टिकट भी, डाक टिकट भी इशू हुआ था।
उन्होंने खास तौर पर उन चीजों के बारे में लिखा जो उन्हें अपने ही देश से काफी अलग अलग ही उन्होंने उस समय के तालाबों के बारे में लिखा। उन्होंने लिखा कि लोग तालाब बनाने में बहुत कुशल थे। वो इस बारे में विवरण लिखते हैं कि झील के चारों ओर चबूतरा उठाए गए चबूतरे बनाने के लिए विशाल चट्टानें इकट्ठा करके और उन लोहे की छड़ों से जोड़कर तालाब कैसे बनाए गए थे। आज हम जब इतिहास का अध्ययन करते हैं तो हम अल बरूनी के लेखन से उन दिनों के बारे में बहुत कुछ सीख सकते हैं। और उनके जन्म के 1000 साल बाद उन्नीस सौ तिहत्तर में सरकार द्वारा एक डाक टिकट भी जारी किया गया था, जो मैंने आपको दिखा दिया है। बात समझ में आ गई, क्लियर है, पूरा डिटेल दे दिया है, समझ में आ गया होगा, संतुष्टि हुई अल बरूनी साहब के बारे में। चलिए, अधिगम उद्देश्य, छात्र संचारी बनाम गैर संचारी रोगों की अवधारणा को लागू करने में सक्षम होंगे। संचारी और गैर संचारी, ठीक है ना, इसका मतलब क्या है? Learning objective, student will be able to apply concept of communicable and non communicable disease. तो कम्युनिकेबल डिसीज और नॉन कम्युनिकेबल, आप जाने कम्युनिके कौन सा था? कम्युनिकेबल, कम्युनिकेबल मींस जिनको आप बोल पाते, जो नहीं बोल पाते, उनके बारे में अवधारणा को लागू करने में सक्षम होंगे। कब? निम्नलिखित में से कौन सा मूल्यांकन प्रश्न अध्ययन के उद्देश्यों का सर्वोत्तम परीक्षण करता है? पहला, हम कोविड के प्रसार को रोकने के लिए मास्क का उपयोग करते हैं, लेकिन मधुमेह के प्रसार को रोकने के लिए क्यों नहीं करते? तो यहाँ कम्युनिकेशन, हाँ बहुत बढ़िया मधु, तो जो कम्युनिकल है और नॉन कम्युनिकल है उसके बारे में आपको बताना है। हाँ ये दूसरे बुक से जी, आज के जो जितने क्वेश्चन आए हैं क्लास पांच की बुक से आए, क्या बात दूसरे बुक से नहीं लिए हैं? हाँ बिल्कुल, हाँ, ओके ओके, नहीं पूजा हिंदी वाले हैं लेकिन इंग्लिश इसलिए बतानी पड़ती, कुछ बच्चों को वर्ड समझ नहीं आते, इसलिए मैंने इंग्लिश वाला दिखाया था आपको। अवधारणा को लागू करने में सक्षम होंगे। यदि आपके माता पिता में किसी एक को मलेरिया है तो स्वयं इसके होने के जोखिम को कम करने के लिए आप क्या कर सकते हैं? तो यहां पर आपको बताना है सही जवाब। स्वच्छता वातावरण बनाए रखने के लिए आप किन रोगवाहकों को, कीड़ों को रोक सकते हैं, और जीवाणु और विषाणुओं से होने वाली विभिन्न प्रकार की बीमारियां कौन सी हैं? अब यहां पर आप बताइएगा कि यहां पर कम्युनिकल और नॉन कम्युनिकल यानी संचारी और गैर संचारी दोनों चीज होनी चाहिए, जहां पर आप बोल पाए और जहां पर बोल नहीं ना पाए, ऐसी चीजें। अगर मैं आपसे ऑप्शन के बारे में बात करूं तो जीवाणुओं से होने वाली ये आपको बोल फिक्स है, इसका आंसर फिक्स है कि ये एक आपको कुछ बीमारियों का नाम बच्चा बता देगा। आप यहां पर क्या कर सकते हैं, ये सब फिक्स आंसर है। लेकिन अगर कोविड का प्रसार रोकने के लिए मास्क का प्रयोग कर सकते हैं तो लेकिन मधुमेह के लिए नहीं, क्यों? तो यहां पर बच्चा अपने विचार रख सकता है, वो ज्यादा बोल सकता है और इस अवधारणा को लागू कर सकता है, क्योंकि कोविड में मास्क हम पहनते हैं तो उसके यहाँ उसकी जो क्रिटिकल थिंकिंग है वो जन्म ले लेती है और वो ज्यादा से ज्यादा बोलने की कोशिश करता है। तो राइट ऑप्शन ए अगर आप लगा रहे हैं, बीमारी पर भी ले लीजिए। हाँ ओके ओके मधु, मैं आप नोट करा दो, मैं सारे ले लूंगा भाई। लाइक बड़े कम है यार, हंड्रेड लाइक तो कर दो जी।
हाँ बहुत बढ़िया। हाँ संचारी भाव कोविड से आएगा और गैर संचारी भाव मधुमेह से आ जाएगा। बहुत बढ़िया, एकदम सही कहा श्रीराम, काफी पढ़ रहे हैं आजकल। कोई एक्सप्रेस ट्रेन 144 किलोमीटर की दूरी पर दो घंटे में तय करती है। इस ट्रेन की मीटर प्रति सेकंड में क्या चाल है? An express train covers distance, ओ फिर कहेंगे मधु सर इंग्लिश किसके लिए पढ़ रहे हो? चलो मैं नहीं पढ़ता, आप पढ़ लो। लेकिन जो बच्चे हिंदी में नहीं समझ पाते उनको इंग्लिश में बताना पड़ता है। 144 kilometre in two hours, the speed of train in metre per second. आप जानते हैं, पहचानते हैं कि speed is equal to distance upon time, यानी चाल बराबर दूरी बटे समय होती है। अब दूरी कितनी है? 144 किलोमीटर, तो मैं स्पीड निकाल दूं तो 144 किलोमीटर की दूरी थी और समय लिया दो घंटा, तो ये कितना हुआ? 72। तो 72 किलोमीटर पर आवर की उसकी स्पीड है। लेकिन सवाल में क्या लिखा? मीटर प्रति सेकंड में लिखा है, तो आपको आंसर मीटर प्रति सेकंड में ही देना होगा। और मीटर प्रति सेकंड में आप कैसे बदलते हैं? आप मल्टीप्लाई करते हैं पांच बटा अठारह की, तो मैं पांच बटा अठारह की गुणा कर देता हूं, क्योंकि किलोमीटर को मीटर में बदलने के लिए आप पांच बटा अठारह का मल्टीप्लाई करते हैं। क्यों करते हैं? क्योंकि एक किलोमीटर, फॉर एग्जाम्पल किलोमीटर था, तो एक किलोमीटर में एक हजार मीटर होते हैं और एक घंटे में छत्तीस सौ सेकंड होते हैं। इसको काट पीट के लाओगे तो पांच बटा अठारह आ जाता है। अट्ठारह चौक बहत्तर और पांच चौके बीस, तो क्या होगा? बीस मीटर प्रति सेकंड की उसकी स्पीड है। तो मीटर प्रति सेकंड में कितनी होगी? ट्वेंटी होगी। क्लियर है? बहुत ही बढ़िया, ऐसे ही जवाब देते रहो और आगे बढ़ते चलो। तो चलो एक और प्रश्न ले लेते हैं आपकी स्क्रीन पर। फिर क्या होता है? भावनाओं को साझा करने के बारे में एक अध्याय में एक छात्र पूछता है, आप हमें ईवीएस में भावनाओं के बारे में क्यों सिखा रहे हैं? सवाल समझना, टीचर भावनाओं के इमोशंस के बारे में बता रहा था क्लास में, और इमोशंस को देखते ही बच्चा बोला एक, अरे मास्टर जी हमें क्यों सिखा रहे हो ये भावनाओं के बारे, इमोशन के बारे में? इनमें से कौन सा उत्तर ईवीएस के इस पार्ट को सिखाने के लिए सबसे अच्छा प्रयोजन का सबसे अच्छा वर्णन करेगा? तो देखेंगे इसका वर्णन कौन सा करेगा। आप में से कुछ लोग बड़े होकर मनोवैज्ञानिक बनना चाह सकते हैं। अपनी और दूसरों की भावनाओं को समझना उसके लिए एक महत्वपूर्ण कदम होगा। हम हर समय एक अन्य के लोगों के साथ बातचीत करते हैं, प्रत्येक व्यक्ति अलग है। समाज में रहने वाले अपनी और दूसरों की भावनाओं को समझना जरूरी है। तो या वही क्या है, अब देखो यहां पर बच्चा अपने ऊपर, देखो जब भी कोई प्रैक्टिकल प्रोजेक्ट दोगे तो अगर बच्चा खुद पर उसमें रोल प्ले करेगा दैट इज ग्रेट थिंग, लेकिन यहां दूसरों की भावनाओं को जानने की बात करोगे तो मैं इसको गलत करूंगा। भावनाओं शरीर के हार्मोन का गहरा संबंध, ये साइंस बच्चों को ना पढ़ाओ, क्योंकि कक्षा पांच का बच्चा है उसको आप इतनी साइंस पढ़ाओगे कि तेरे हार्मोन शरीर में होते हैं उनसे भावनाओं को, तो बच्चा उस लेवल पर नहीं जो समझ पाए इन चीजों को। हर समय अन्य लोगों के साथ बातचीत करते हैं, उनमें से कुछ दिव्यांग हैं, समाज में रहने वाले उनकी संवेदनाओं को एक फिक्स्ड पर्टिकुलर फोकस करके सिर्फ दिव्यांगों पर आप अपने इमोशंस को नहीं ला सकते, जबकि यहाँ बात हो रही है सभी इमोशंस के बारे में। तो सबसे बड़ी बात क्या है कि सबसे अच्छा सटीक आंसर क्या, हालांकि सभी संवेदनशील मुद्दे हैं, सभी संवेदनाओं से भरे हैं, सभी भावनाओं से भरे हैं, लेकिन सबसे जरूरी क्या है कि हम बच्चों को बोलेंगे रोल प्ले मेथड में कि हो सकता है कि फ्यूचर में चल के तुम मनोवैज्ञानिक बन जाओ, साइकियाट्रिस्ट बन जाओ, और आपके पास हर तरह के लोग आएंगे, तब आप उनको समझना पड़ेगा, उनकी फीलिंग्स को एक्सप्रेस करना पड़ेगा। तो राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? राइट ऑप्शन ए, डी नहीं होगा, राइट ऑप्शन ए होगा, बिल्कुल सही जवाब है। आप किसी एक भावनाओं को नहीं दे सकते, यानी आपके अंदर सिर्फ इससे एक भाव उतरेगा, करुणा भाव। आप देखो ना, आपके अंदर सिर्फ करुणा भाव निकलेगा ना भाई। आप किसी दिव्यांग को देखते हो तो आपके अंदर करुणा आ जाएगी, यार कैसे ये दुख होगा आपको, ये कैसे जी रहे हैं। लेकिन आपको सिर्फ एक मुद्दे पर, एक ही भावना पर काम नहीं करना, आपको मल्टीपल भावनाएं चाहिए, ठीक है ना। आपको खुशी, दुख, गम, गुस्सा सब जानने होंगे, ठीक है ना। हाँ, आगे बढ़े, एक और सवाल। चलो, दो छात्र एक्स और वाई की क्लिनिकल विकृति रिपोर्ट नीचे दी गई है, यानी उनकी जो रिपोर्ट है, ब्लड टेस्ट कराया, उनकी रिपोर्ट यहां पर है। एक्स आयु 12 वर्ष स्त्री, हीमोग्लोबिन 10.5 ग्राम डेसीलीटर। वाई आयु 10 वर्ष स्त्री, हीमोग्लोबिन 12.5 ग्राम डेसीलीटर। इन रिपोर्ट के आधार पर यह निष्कर्ष निकाला जा सकता है कि एक्स और वाई दोनों की रक्त क्षीणता यानी अरक्तता के रोगी हैं। एक्स वाई दोनों रक्त क्षीणता यानी अरक्तता के रोगी हैं। एक्स रक्त क्षीणता अरक्तता का रोगी है जबकि वाई नहीं, और वाई रक्त क्षीणता की रोगी है जबकि एक्स नहीं। तो देखेंगे इसको एनीमिया बोलते हैं जी। तो राइट ऑप्शन क्या मिलेगा? और यहां पर जवाब देने की मधु ने ए ऑप्शन देने का प्रयास किया, काफी अच्छा जवाब देने की कोशिश करेंगे। अरे लाइक पर क्यों मजबूर हो रहे हो, लाइक तो करते रहो यार, बार बार बोलना पड़ता लाइक के लिए। जब कोई बोलेंगे ना पांच बार तो कोई एक कर देगा, पता नहीं लाइक करने से कितनी प्रॉब्लम है, मैं समझ नहीं पाता हूं। चलो खैर आपकी इच्छा है, आपको अच्छा लगे तो लाइक करें, नहीं करें तो डिसलाइक करो, ये चॉइस आपकी है। तो सवाल देखते हैं जवाब क्या मिलता है आपका। और आपको बता दें सवाल बड़ा आसान है और ये सवाल पहले भी आ चुका है, लेकिन टाइटल सेम था, टॉपिक सेम था, लेकिन क्वेश्चन थोड़ा सा अलग था। वहां दोनों लोग अलग अलग दिए गए थे, यानी वहां एक स्त्री और पुरुष दिया गया था। तो राइट ऑप्शन क्या है पहले इसको समझ लेते हैं। यह है आपके हीमोग्लोबिन। हीमोग्लोबिन कुछ नहीं है, आपके शरीर में कितनी आयरन की मात्रा संचरित हो रही है उसके बारे में जानकारी देता है, है ना, उसके बारे में जानकारी देता है। तो यहां पर क्या है, अगर मैं आपसे बात करूं तो रुधिर वर्णिका या हीमोग्लोबिन की लाल रक्त कोशिकाओं और कुछ अपप्रसवंशियों के ऊतकों में पाया जाने वाला लोहयुक्त ऑक्सीजन का परिवहन करने वाला धातु प्रोटीन होता है। और अमाउंट ऑफ हीमोग्लोबिन जो होता है ब्लड में ग्राम पर लीटर में काउंट किया जाता है, जिसको बोलते हैं ग्राम पर डेसीलीटर। और normal HB level of males 14 से 18 हीमोग्लोबिन होना चाहिए और फीमेल में 12 से 16 होना चाहिए। तो अगर मैं बात करूं यहां पर तो देखो इनका कितना है 12.5 है, तो ये तो सही है। तो बीमार कौन है, रक्त कमी किसमें, एक्स में। तो एक्स रक्त क्षीणता की रोगी, वाई नहीं, क्योंकि वाई का हीमोग्लोबिन 12.5 ऑलरेडी है। Is that clear? बात समझ में आ गई? ओके, बहुत बढ़िया। आगे बढ़े, एक और सवाल। क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा सक्रिय शिक्षण में लगे छात्रों का सर्वश्रेष्ठ उदाहरण है? जो एक्टिव शिक्षण की बात करते हैं। पोचमपल्ली साड़ियों पर एक वीडियो देखने के बाद छात्र साड़ियों पर बने विभिन्न प्रतिरूपों के चित्र बनाएंगे।
पहला ऑप्शन आपके समक्ष है। दूसरा ऑप्शन देखते हैं क्या है। दो छात्र मिलकर फूल के उन विभिन्न भागों को सूचीबद्ध करेंगे जिनका उल्लेख ईवीएस पाठ्यपुस्तक में किया गया है। तीसरा, छात्र शामपट पर लोगों द्वारा किए जाने वाले विभिन्न प्रकार के कार्यों के बारे में अपने विचारों का मानस चित्रण यानी माइंड मैप बनाएंगे। ईशान इमारतों को निर्माण के में उपयोग होने वाली विभिन्न प्रकार की चीजों के बारे में शामपट पर लिखी जानकारी को लिखते हैं। तो मैं चाहूंगा आपका जवाब मुझे मिले और तेजी से मिले, गलत ना हो। तो राइट ऑप्शन क्या है देखेंगे, जवाब क्या मिलेगा। आपकी तरफ देख रहा हूं मैं, विचार क्या होंगे आपके, और यहां पर C option, A option, B option, C option सब लोग यहां पर देने की कोशिश कर रहे हैं। तो देखेंगे भाई, हमें तो उम्मीद है आपका जवाब अच्छा मिलेगा। तो सांसें थाम कर बैठिए और देखेंगे क्या होगा आपका सही जवाब। बहुत सारे जवाब आपकी तरफ से मुझे मिल रहे हैं, बहुत बढ़िया। मुझे यही चाहिए आपसे, और क्या चाहिए तो समझ लेते हैं आपके समक्ष बातों को। सबसे जरूरी है कि बालक जब भी कोई चीज बनाने की कोशिश करता है, जब भी, ये इंग्लिश में लिखा है, जब भी कोई चीज आप बनाने की कोशिश करते हैं और बताने की कोशिश करते हैं, देखो यहां पर वो वीडियो देखेगा और वीडियो देख करके उस आकृति को कॉपी करने की कोशिश करेगा। और हमने कहा एक्टिव लर्निंग होनी चाहिए, बात समझने की कोशिश करना। वीडियो देखकर बनाने का अच्छा उदाहरण हो सकता है, लेकिन अकॉर्डिंग टू एक्टिविटी लर्निंग, जो आप एक्टिविटी उसको करा रहे हो, उसको बताने की कोशिश कर रहे हो, तो मेरे हिसाब से तो ये गलत होना चाहिए। क्यों? क्योंकि आप बालक को क्या करा रहे हैं, आप बालक को चित्र बने हैं उनको दिखाया, अब बनाओ, तो वो देखकर बना रहे हैं, है ना। यहां पर भी वही काम कर रहे हैं, फूल सामने रखा, उसके भागों को चिपका चिपका के बना रहे, प्रोजेक्ट का काम हो गया। यहां पर देखिए शामपट पर, हाँ, ये जो माइंड मैप है जिसको कॉन्सेप्ट मैप बोलते हैं, ये बिल्कुल डिफरेंट है, क्योंकि माइंड मैप बच्चे को मोर एक्टिव करता है, क्योंकि यहां पर उसके अपने विचार होते हैं। यहां पर कोई चीज उसके बनी नहीं दिख रही है सामने कि उसको उसको कॉपी करके करना है, तो यहां पर कॉपी की संभावना बिल्कुल खत्म हो जाती है। बात समझ रहे हो? तो राइट ऑप्शन होगा कॉन्सेप्ट मैप, माइंड मैप बनाना सबसे ज्यादा आवश्यक और सबसे ज्यादा कार्य के बारे में विचार करेगा कि सर्वश्रेष्ठ उदाहरण इसका सबसे ज्यादा क्या होगा, माइंड मैप बनाना, क्योंकि यहां पर उसको अपनी सोच के अकॉर्डिंग माइंड मैप बनाना है। तो जो लोग इसका आंसर सी देंगे वो सही है, जिन्होंने नहीं दिया वो गलत है। क्लियर है, बात समझ में आ गई? कोई प्रॉब्लम तो नहीं है? बहुत बढ़िया। तो श्रीराम आपका क्वेश्चन ले लेते हैं, कुछ क्वेश्चन था, हाँ भाई, इज दैट क्लियर? तो यहां तक बात समझ में आ गई सबको? समझ में आ गई तो फटाफट लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दो, देर किस बात की है, और मुझे बता दो कि आपको आज का सेशन कैसा लगा। अगर आपको अच्छा लगा है तो मुझे जरूर बताएं, अच्छा नहीं लगा तो भी बताएं। और डेली सुबह बता दें, मैं शाम को, सुबह शाम की बात करूं, 6 ए एम में ईवीएस ले रहा हूं। अभी ये प्रीवियस ईयर खत्म हो जाएंगे तो मैंने कुछ अपने प्रैक्टिस सेट बनाए हैं आप लोगों के लिए जो बहुत महत्वपूर्ण होंगे, उसके बाद मैं उनको शुरू कर दूंगा। इसके साथ साथ दस बजकर तीस मिनट पर मैडम सीडी भी पढ़ाती हैं प्रीवियस ईयर, पांच पी एम हिंदी पढ़ाती हैं madam, Hindi paper one paper two वहां चलने वाला है, पेपर वन खत्म होने वाला है। और साथ में शाम को साढ़े सात बजे में पैडागॉगिक पुराण आपको पढ़ाता ही हूं। तो सभी लोग वहां पर जुड़कर अपनी सफलताओं को सुनिश्चित कर सकते हैं। तो बेहतरीन मौका है आप लोगों के पास, शुरू करें और अपनी सफलता को सुनिश्चित करें। Thank you.